की कोशिश करते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोगों के लिए एक मोटिवेशनल कोड है मेरी तरफ से। क्या दे रखा है, हर वक्त जीतने का जज्बा होना चाहिए, क्योंकि किस्मत बदलते ना बदले, किस्मत बदले ना बदले पर समय जरूर बदलता है। तो हमारे अंदर हमेशा जीतने का जज्बा जरूर होना चाहिए। कहते कि सर मैं ये कर सकता हूं, 70 मार्क्स में ला सकता हूं, ऐसा कुछ नहीं है कि सर 70 मार्क्स में नहीं ला सकता। ठीक है मेरे भाई। सर नोट्स नहीं मिल रहे हैं, बेटा नोट्स ऐसा कुछ नहीं है बेटा, नोट्स ऐसा नहीं है, नोट्स सारे चीजें अपलोड हो गई हैं। वीडियो के नीचे आप लोगों को एक लिंक दे दिया जाता है, वहां से आप लोग उसको अपलोड कर लीजिए और अपनी तैयारी उसको धुआंधार करना स्टार्ट कर दीजिए। चलिए मेरे भाई, सर 50% हो गया है बेटा, 50% हो गया है, पीडीएफ अपलोड, बेटा पीडीएफ अपलोडेड है। सर cbse सैंपल पेपर करवाइएगा, अरे सब कुछ करा दूंगा मैं, तुम टेंशन ना लो। सैंपल पेपर, मॉक पेपर और गैस पेपर सब कुछ कराऊंगा जो तुम्हारे लिए जरूरी है। ठीक है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं, सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं और देखने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आप लोग तो सेशन को शेयर करने वाले हो नहीं हो। जल्दी से सेशन को शेयर करो, देखो अभी 500 भी नहीं हुआ है, फटाफट करो जल्दी से, जल्दी से सेशन को। चलिए हम लोग चलते हैं और देखने की कोशिश करते हैं। नंबर वन देखो, आप लोगों को पहले दे रखा है केस बेस्ड स्टडी का क्वेश्चन। क्या दे रखा है? केस बेस्ड स्टडी का एक केस दे दिया है पूरा, और किसके ऊपर दिया गया है केस, ठीक है। अगर ये केस किसके ऊपर दिया गया है, बोला सर केस की जब बात की जाती है तो इक्विपोटेंशियल सरफेस के ऊपर दिया है। तो सबसे पहले देखो तुम्हारे दिमाग में क्या आना चाहिए सर, सबसे पहले देख लो कि यहां पे क्या चीज है। बोला सर इक्विपोटेंशियल सरफेस से रिलेटेड है, तो अब हमारे दिमाग में क्या आ जाना चाहिए सर, इक्विपोटेंशियल सरफेस से रिलेटेड सारी चीज आ जानी चाहिए कि सर पोटेंशियल कैसे होता है, कैसे वर्क डन होता है, कैसे हमारी फील्ड लाइंस बाहर निकलती है, इसका इंपैक्ट क्या होता है, ये सारी चीजें दिमाग में आ जानी चाहिए पढ़ते ही क्वेश्चन को, ठीक है, पढ़ते ही दिमाग में ये चीजें आ जानी चाहिए। ठीक है भाई, जल्दी बताओ दिमाग में आ जाएगी सारी चीजें। बोले सर केस बेस्ड स्टडी की बात की जा रही है। अब देखो ये रहा, आप लोगों के लिए लिंक भी आ गया है पीडीएफ का, तो पीडीएफ के लिए आप लोग इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएंगी इजीली, आप लोग वहां से पीडीएफ को एक्सेस कर पाओगे। ठीक है सर क्वालिटी सही नहीं है, बेटा क्वालिटी बिल्कुल परफेक्ट है, क्वालिटी का तो कोई इश्यू नहीं है, एचडी कैमरा है मेरे भाई। चल देखो पढ़ो पहले क्या दे रखा है। बोला सर इक्विपोटेंशियल सरफेस है, क्या बोला गया देखो केस को। सबसे पहले एक काम करना, जब भी आप लोगों के पास केस बेस्ड स्टडी का क्वेश्चन आएगा, चार मार्क्स का आएगा, चार मार्क्स का अगर क्वेश्चन है, सबसे पहले क्या करना है, बोला सर उसके लिए मुझे कम से कम पांच से छह मिनट रखनी है। ठीक है, क्यों? क्योंकि सर तीन दो तीन मिनट में मैं उसको पढ़ लूंगा और उसके बाद में देन मेरे को उसके आंसर्स लिखने हो सकता है वो एमसीक्यूज के फॉर्म में आ जाए और हो जाए आप लोगों के लिए क्या कर दिया जाए कि सर उसको लिखने का दे दिया जाए। तो इसलिए आप लोगों को पहले उसको इन्वेस्ट करना है टाइम, उसको पढ़ लेना है। ठीक है, बोलो ठीक है। अब उसको पढ़ लोगे तो उसके बाद में क्या करना है, देखो अब आपको पढ़ना है फटाफट से। देखो क्या बोला गया है, बोला all point in field that have the same potential can be imaged as lying on a surface called an equipotential surface. इसने क्या बोला है कि जितने भी हमारे जितने भी हमारे सरफेस के ऊपर जहां पोटेंशियल हमारा सेम होता है उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, इक्विपोटेंशियल सरफेस हम लोग उसको बोल देते हैं। ठीक है, बोलो ठीक है। ये क्या हो जाती है, इक्विपोटेंशियल सरफेस हम लोग उसको बोल देते हैं।
बोलो ठीक है। अब बात आती है कि when a charge move on such a surface no energy transfer occur and no work done is done. या क्या दे रखा है, बोला सर अगर ऐसी सरफेस जहां होती है ना उसके ऊपर अगर हमारा कोई भी चार्ज है वो रोटेट करता है, वो घूमता है, ठीक है, वो घूमता है, ठीक है, हाँ बेटा भर सकते हो, बिल्कुल भर सकते हो। तो देखो क्या हुआ कि बोला सर जी ये क्या है, अगर वो देखो एक आपकी क्या होती है इक्विपोटेंशियल सरफेस होती है, अगर इसके ऊपर कोई भी चार्ज है वो कहीं भी मूव करेगा, मान लीजिए इस चार्ज की वजह से यहाँ पे हम लोग पोटेंशियल देखते हैं तो वो वी है, अगर यहाँ पे किसी टेस्ट चार्ज को आप लोग लाके रखोगे और उसको रोटेट कराओगे तो इक्विपोटेंशियल सरफेस पे उसको कोई भी वर्क नहीं करना पड़ेगा। इक्विपोटेंशियल सरफेस पे क्या है, कोई भी वर्क करना भी ओके बेटा, ईएमएफ हाँ एमपी एमसीक्यूज की भी पीडीएफ अपलोड हो गई है, don't worry, ठीक है सर। तो बेटा यही तो मैं तरीका सिखा रहा हूं तुम्हें केस बेस्ड स्टडी के क्वेश्चंस कैसे बनाने। तो सबसे पहले देखो तुम्हें केस बेस्ड स्टडी के क्वेश्चंस बनाने के लिए तुम्हारे पास दिमाग में पूरा कॉन्सेप्ट आ जाना चाहिए। जैसे यहां पे मैंने बोला इक्विपोटेंशियल सरफेस, तो दिमाग में आ जाना चाहिए कि इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या क्या होती है। जैसे ही तुम्हारे दिमाग में आ गया इक्विपोटेंशियल सरफेस से, अब देखो दो चीजें होती हैं केस बेस्ड स्टडी के अंदर, या तो तुम्हारे पास जो केस आएगा वो तुम्हारा पढ़ा हुआ होगा या फिर तुम्हारा पढ़ा हुआ नहीं होगा, लेकिन 99.99% जो आप लोगों के ट्वेल्थ का सिलेबस है उसी से रिलेटेड आएगा। यानी कि ये तो कंफर्म हो गया कि सर अननोन चीज तो हमारे लिए नहीं आएगी, अननोन चीज हमारे लिए नहीं आएगी, तो इसलिए हमें उसकी तरफ जाना है। अब यहां से मैंने इसको पढ़ा तो मुझे समझ में आ गया कि यार इक्विपोटेंशियल सरफेस के बारे में बात की है बस और कुछ नहीं है। अगर इक्विपोटेंशियल सरफेस की बात की है तो चलिए हम लोग आ जाते हैं इसके क्वेश्चंस के ऊपर। इसने बोल दिया कि सर इक्विपोटेंशियल सरफेस का ये डायग्राम दे दिया है और इक्विपोटेंशियल सरफेस के बारे में ये बता दिया। तो चलिए सबसे पहला बोला गया है equipotential surface at a greater distance from a collection of a charge whose total sum is not zero are approximately. जल्दी बताओ कौन सी होती है, इसके आंसर्स पे आ जाते हैं हम लोग, जल्दी बताओ इसके आंसर्स पे हम लोग आ गए हैं, जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा, क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ। अब जिनको याद होगा जल्दी बताइए। आ गया बेटा क्वेश्चंस आ गए हैं, जल्दी बताओ। ये रहा पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ गया है कि बताइए ऐसा क्या होता है। अब तुम्हारे दिमाग में हो तो तुम्हें पता होना चाहिए कि सर हम लोग जब भी इक्विपोटेंशियल सरफेस पढ़ते हैं तो उस टाइम पे हम लोग कह देते हैं कि सर ये क्या होते हैं, इमेजिनरी स्फेरिकल फॉर्म बनाते हैं। बोलो होता है नहीं होता है? बोलो सर इमेजिनरी होती है, इमेजिनरी हमारी होती है, और इमेजिनरी है क्योंकि उसने स्टार्टिंग में ही बोला था इमेजिनेशन से करते हैं। तो यार देखो इलिप एलिप्स तो होता नहीं है, पैराबोला नहीं होता है, या तो प्लेन की बात करोगे या स्फेरिकल की बात करोगे। जल्दी से आंसर आना चाहिए, क्या होगा? ए और बी में कंफ्यूजन जा रहा है, ए और बी में कंफ्यूजन जा रहा है। बोला सर ए हो सकता है या बी हो सकता है स्फीयर। तो याद रखना जब भी इक्विपोटेंशियल सरफेस की बात करता है तो इसका जो ये बनता है ना घेरा, ये जो गोल बनता है ये बनता है स्फेरिकल। क्या बनता है बेटा? स्फेरिकल आप लोगों का बनता है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे? स्फीयर हम लोग इसको बोल देंगे। क्या बोल देंगे? स्फीयर हम लोग इसको बोल देंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। इसी का नेक्स्ट सवाल है ये बोला गया है देखो टू Equipotential surface have a potential of minus 20 volt and 80 volt respectively. The potential difference, the difference in potential between these surface are, कितना डिफरेंस होगा, कितना डिफरेंस होगा, जल्दी से बताइए कितना डिफरेंस होगा भाई। इक्विपोटेंशियल सरफेस की बात की है, कितना डिफरेंस होगा इन दोनों के बीच में, जल्दी से आंसर आ जाना चाहिए। एक आपको 20 दे रखा है, एक 80 दे रखा है, तो दोनों का डिफरेंस कितना होगा, जल्दी से आंसर बताओ क्या होगा भाई, दोनों का डिफरेंस कितना होगा मेरे भाई, जल्दी से आंसर दे दीजिए, फटाफट से आंसर दे दिए, क्या होगा जल्दी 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 भाई जल्दी जल्दी, जोश एकदम तगड़े लेवल का आना चाहिए, मजा आ जाए कि सर जी बस अब की बार लास्ट बार मजा आ गया खतरनाक। जल्दी बताओ फटाफट से, हाँ भाई जल्दी बताओ फटाफट से, आ गया समझ में? बोला सर जी बिल्कुल आ गया है, तो चलिए बता दो क्या होगा, बता दो क्या होगा, क्या आंसर लग रहा है मेरे भाई, क्या आंसर लग रहा है? बोला सर डी बोल रहे हैं, वाह वाह वाह, कुछ डी बोल रहे हैं, कुछ ए बोल रहे हैं, वाह वाह मेरे भाई वाह। भाई तेरे को जब दो सरफेस दे दिए तो तूने जीरो कैसे बोल सकता है, जीरो कैसे बोल सकता है, जीरो कैसे बोल सकता है? मतलब तुम लोग पढ़ रहे नहीं हो, तुम लोग बस मटर गश्ती कर रहे हो। अबे तुम्हें मैंने बोला है, क्या बोला है, जब भी तुम्हारे पास अगर एक ही सरफेस है, अगर एक ही सरफेस की बात की जाती है तो उसके ऊपर जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है ना, वीबी माइनस वीए, तो वो कितना होता है, वो होता है तुम्हारा जीरो। अगर एक ही सरफेस की बात की है, लेकिन यहां तो दो है ना भाई, एक माइनस बीस है और एक 80 का है, तो पहली सरफेस कितने पे है? बोले सर पहली सरफेस है माइनस बीस पे, दूसरी कितने पे है, 80 पे है, तो दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा? बोले सर 80, देखो वीबी माइनस वीए, तो इसका पोटेंशियल मान लीजिए वीए है, इसका वीबी है, तो कितना हो जाएगा? बोला सर 80 माइनस माइनस प्लस 20, यानी कि सर सीधा सीधा 100 वोल्ट होता है। गलती नहीं करनी है, गलती बिल्कुल नहीं करनी है, क्या हो जाएगा 100 वोल्ट, ठीक है जल्दी बताओ, बोला क्या हो जाएगा, 100 volt is the right answer. चलो बताओ, ये बोला है इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होती है, इक्विपोटेंशियल सरफेस जल्दी बताओ। नेक्स्ट में बोला गया है इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होती है। Sir this class for the, yes बेटा बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यहां से तुम्हारा कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि सर कैसे हम लोगों को करने में। दिखाओ सर, पिछले वाले में नॉट था, क्या लिखा हुआ है, नॉट कहां लिखा हुआ है, from the collection to sum is not zero. अरे तो बेटा जीरो नॉट, नॉट जीरो ही तो होगा ना, चार्ज का सम जीरो थोड़ी होता है ना बेटा, चार्ज का सम जीरो नहीं होता है, चार्ज का सम जीरो नहीं होता है। समझ में आ गया? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सर मैंने ए बोला था, अरे तो भाई ए बोला है, जिन्होंने एक बोला है, ए बोला है, वो बिल्कुल खतरनाक खिलाड़ी बन चुके हैं। चलिए बताओ इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होती है, इक्विपोटेंशियल सरफेस के अंदर क्या क्या चीजें होती हैं, जल्दी से आंसर आ जाना चाहिए। बोला गया, पहला बोला गया है देखो, are closer in region of the higher electric field compare to the region of the lower electric field. Equipotential surface की बात की गई है, इक्विपोटेंशियल सरफेस की बात की गई है, तो कौन सा आएगा, कौन सा आएगा इसके अंदर, जल्दी बताओ कौन सा आएगा। बहुत सारे बोल रहे हैं ए आएगा, कौन को, कोई बोल रहा है बी आएगा, कोई बोल रहा है ए आएगा, <laughs> बेटा ये बोर्ड लेवल के ही क्वेश्चन है, बोर्ड लेवल के ही है ये, तुम्हारी जो ट्वेल्थ की बुक होती है ना उसी के क्वेश्चन हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। यहां मैं आईआईटी जेई का नहीं करा रहा हूं, ठीक है। प्लेन क्यों नहीं आया सर, प्लेन क्यों नहीं आया? बेटा प्लेन का मतलब क्या होता है इस तरीके की, देखो प्लेन का मतलब होता है ये सरफेस। कभी तुमने ये देखा है इक्विपोटेंशियल सरफेस में, ये तुम्हारा प्लेन वेव फ्रंट बनता है, ये प्लेन वेव फ्रंट बनता है। जब जब तुम्हारी सारी की सारी क्या होती है लाइनें पैरेलल होती है, तब ये प्लेन वेव फ्रंट बनता है। तो जल्दी बताओ क्या आंसर आ जाएगा। ए बोल रहा है कोई, कोई ए बोल रहा है, कोई डी बोल रहा है, कोई ए बोल रहा है, कोई डी बोल रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो देखते हैं। देखो ए बोल रहा है are closer in region of the higher electric field compare to the region of lower. बिल्कुल करेक्ट है कि बोला सर जहां पे हमारा हायर इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वहां पे तो एक क्लोजर होता है, बिल्कुल करेक्ट है। आगे बोला गया कि will be more crowded near sharp edges of the conductor, बिल्कुल करेक्ट है। Will be more crowded near region of the large charge densities, बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि ऑल ऑफ अबव, सारे के सारे स्टेटमेंट इसके लिए करेक्ट है, कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं है जो इसके लिए गलत हो। अब ये बताओ, बोला गया है the work done to move a charge along an equipotential surface A to B, बताओ क्या होगा बेटा? पीडीएफ हो जाएगी, जल्दी बताइए, पीडीएफ मिल जाएगी, अरे पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। हाँ बेटा इसमें मैंने डाल रखा है, तुम्हारा डाल रखा है, मैंने दो तरीके के डाल रखे हैं, तुम्हारे दो तरीके के मैंने डाल रखे हैं, डोंट वरी। जल्दी आंसर दे दो क्या होगा। बोला गया है कि सर इसके अंदर the work done to move a charge along an equipotential surface, ये बताओ इक्विपोटेंशियल सरफेस के अलोंग ए टे बी पे जाओगे तो क्या होगा? जल्दी से आंसर जाने चाहिए। अरे इसी में है असर्शन रीजन भी, यार तुम, यार तुम पढ़ते क्यों नहीं हो, तुम लोग देखते जाओ ना, असर्शन रीजन भी आएंगे, पहले तुम ये तो कर लो काम। जल्दी बताओ क्या होगा, जल्दी से बताओ क्या होगा। बोला सर जी जब भी इक्विपोटेंशियल सरफेस आती है और उसके ऊपर हम लोग जब मूव करते हैं, इक्विपोटेंशियल के ऊपर मूव करते हैं, तो हमारा पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है, जिस वजह से हमारा वर्क डन कितना हो जाता है, जीरो। वर्क डन कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट है। लास्ट बताओ, the shape of the equipotential surface for an infinitely line charge is, बताओ क्या होती है, क्या होती है? अगर ये इनफाइनाइटली लाइन लंबी होगी तो क्या होगा? नेक्स्ट में बताओ क्या होगा, जल्दी से बताओ फटाफट से क्या क्या आंसर आना चाहिए, because work done is zero. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मेरे भाई, बहुत बढ़िया। एक बार सेशन को शेयर मारो यार, तुम लोग बिल्कुल भी वो नहीं कर रहे हो। जल्दी बताइए बेटा, मिल गए हैं? नहीं मिली क्या अभी पीडीएफ्स? यार I think मेरे हिसाब से पीडीएफ सारी की सारी डल चुकी हैं, आप लोग जाके देख लीजिए, सारी की सारी पीडीएफ्स अवेलेबल हैं। आप लोगों के कमेंट सेक्शन के अंदर एक कमेंट भी पिन किया गया है, उसके अंदर जैसे ही आप लोग नीचे देख रहे हो, जल्दी बताइए, सी बोल रहा है कोई बी बोल रहा है। अरे भाई क्या बोला है, इनफाइनाइटली लॉन्ग होगी। अगर ये इनफाइनाइटली लॉन्ग है तो बेटा अगर तुम्हें पता हो, अगर तुम्हें पता हो तो सर क्या होता है, इस तरीके से बनने वाला शेप कौन सा होता है? बोला सर सिलेंड्रिकल शेप होती है, सिलेंड्रिकल शेप होती है, बस सिलिंड्रिकल शेप होती है, सिलिंड्रिकल सरफेस हमारा होगा, यानी कि सी आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। सी बिल्कुल एकदम करेक्ट है, धुआंधार तरीके से करेक्ट है मेरे भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं है, एकदम करेक्ट है। तो ये तुम्हारा पहला केस था जिसके अंदर चीजें थी, यानी कि इससे क्या समझ में आया, इससे क्या समझ में आया कि सर केस बेस्ड स्टडी के जो क्वेश्चंस आते हैं, जो हम लोग पढ़ते हैं उसी से आते हैं, ऐसा नहीं है कि सर कोई बहुत अलग है। तो तुम्हें अपने आप पे पहले विश्वास लाना पड़ेगा कि सर जो भी क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग कर पाएंगे, उनका आंसर दे पाएंगे। बशर्ते यही है कि सर हमें एक बार कॉन्फिडेंस आना चाहिए। कॉन्फिडेंस जब आ जाता है ना तो देन देखो इंसान, तुम्हें पता है ना, अगर इंड-, इंडिया का मैच बांग्लादेश से हो रहा था 2007 के अंदर, याद है तुम्हें, जब इंडिया बाहर हो गई थी वर्ल्ड कप से, तो बांग्लादेश को अगर अपने ऊपर विश्वास नहीं होता कि सर हम लोग इस इंडिया से जीत सकते हैं नहीं जीत सकते, अगर ऐसा विश्वास नहीं होता, अगर ऐसा विश्वास नहीं होता तो वो तो बिल्कुल ही हार जाती, लेकिन उन्होंने लड़ा। तो वही चीज तुम्हारे साथ है कि केस बेस के जब भी क्वेश्चंस आए तुम अपने बेसिक्स पे फोकस करना कि सर ने जो हमें सिखाया है उस चीज के अकॉर्डिंग हम लोग यहां पे जाएंगे, तुम्हारा सारा काम हो जाएगा, तुम्हारा सारा काम हो जाएगा। लिखिए, और तो बेटा लिखने का आएगा तो तुम लिख देना, कोई दिक्कत की नहीं है। लिखने में क्या लिखोगे कि sir potential in equipotential surface potential difference is equal to zero, that's why work done on moving A to B is zero, बस, ठीक है। चलिए मेरे भाई नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं, चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट सवाल है ये, चलिए नेक्स्ट सवाल ये बताओ, देखो पढ़ लो और बताओ क्या दिया गया है। बोलो सर इसको अगर मैं पढ़ता हूं तो केस बेस्ड स्टडी का क्या दिया गया है, ये दिया गया है relation between strength of the electric field and density of the line of the force, ये आप लोगों को दी गई है, ठीक है। जल्दी मुझे बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ फटाफट से, जल्दी बताइए फटाफट से, जल्दी से। अब इसको पढ़ो ढंग से, पहले बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी से देखोगे तो क्या है, बोला sir relationship between the strength of the electric field and density of the forces. बस अब तुम्हारे दिमाग में इसको पढ़ते ही क्या कॉन्सेप्ट आ जाना चाहिए, बोले सर इस कॉन्सेप्ट की बात अगर मैं करूं तो यहां पे क्या आना चाहिए कि बोले सर इलेक्ट्रिक फील्ड और फोर्स की बात आती है तो क्या होता है, बोले सर जहां पे हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो होती है क्लोज क्लोज होती हैं, वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड, जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड हमारे जो इलेक्ट्रिक फील्ड जो लाइंस होती हैं वो क्लोज होती हैं, तो वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी ज्यादा होती है एज कंपेयर टू जहां पे दूर दूर होती है। बोलो ठीक है नहीं, इतना सबको पता है? बोलो सर जी बिल्कुल करेक्ट है। अब हमारा अगर कोई भी एलिमेंट यहां पे होगा तो उस पे फोर्स ज्यादा लगेगा यहां पे एज कंपेयर टू यहां पे। सबसे पहले मुझे एक बार कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ, ये जो डायग्राम तुम्हें दिख रहा है ये यूनिफॉर्म वाला फील्ड है या नॉन यूनिफॉर्म है, ये यूनिफॉर्म है या नॉन यूनिफॉर्म है, जल्दी से कमेंट सेक्शन के अंदर आने चाहिए। पहले तो यही तो तुम पहचान पाओ, बाद में तो सवाल करेंगे। जल्दी बताओ कौन सा फील्ड है ये, कौन सा फील्ड है ये तुम्हारा जो है, क्या ये हमारा यूनिफॉर्म फील्ड है या नॉन यूनिफॉर्म फील्ड है, कौन सा फील्ड है, जल्दी से एक बार आंसर आ जाना चाहिए। यूनिफॉर्म है या नॉन यूनिफॉर्म है, जल्दी से आंसर दे दीजिए, मेरे को जानना है तुम लोगों से पहले तो, जब भी तो तुम बता पाओगे ना कि यार इसके अंदर होगा क्या, होगा क्या। जब तुम लोगों को स्ट्रेंथ जाननी है, जब तक तुम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड की और फोर्स की डेंसिटी ऑफ फोर्स जो होती है उनके बारे में जब तक तुम्हें पता नहीं होगा, तुम्हें यह नहीं पता कि रामायण में राम कौन है या रामायण में रावण कौन है, तो तब तक तुम कैसे बता पाओगे कि सर इसके अंदर क्या आएगा क्या नहीं आएगा। तो पहले राम और रावण के बारे में तो पता होना चाहिए ना, तब जाके हम लोग आगे रामायण में बढ़ेंगे, युद्ध भूमि में चलेंगे। यहाँ पे नहीं पता है तो युद्ध भूमि में कैसे जाएंगे? बोलो ठीक है नहीं है? क्लियर बात है मेरे भाई, क्लियर है या नहीं है? बोला सर जी बिल्कुल करेक्ट कह रहे हैं आप, ये बात तो आपने सोलह आना सत्य बोल दी है। बोलो ठीक है मेरे भाई, क्लियर कह दी। बोला सर बिल्कुल करेक्ट है। अब बात आती है सर ये तो सब लोगों ने समझ लिया कि सर ये नॉन यूनिफॉर्म है, बहुत बढ़िया, सब लोग अपने लिए ताली बजाओ। नॉन यूनिफॉर्म, नॉन यूनिफॉर्म है ये तो समझ में आ गया। अगर ये नॉन यूनिफॉर्म है तो हमें क्या पता लगेगा कि सर इसके अंदर नॉन यूनिफॉर्म में क्या होता है, फोर्स भी होता है और, और टॉर्क भी होता है। बोलो ठीक है नहीं है? बोलो sir torque not equals to zero, ये नॉट इक्वल्स टू जीरो, ये दोनों चीजें क्या होती है मेरी प्रेजेंट रहती है जब हमारा क्या होता है नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, नॉन यूनिफॉर्म हुआ। इसके अलावा जब तुम लोग यूनिफॉर्म में जाओगे, यूनिफॉर्म में अगर जाते हो तो मेरे भाई यूनिफॉर्म में जाते हो तो क्या हो जाएगा, बोलो sir force equals to zero हो जाता है और tau not equals to zero होता है। ये दो रिलेशन याद हैं तो तुम्हारा काम हो जाएगा, तुम बल्ले बल्ले हो जाओगे, ठल्ले ठल्ले। जल्दी बताइए, बोलो बताओ, जल्दी याद रखना, समझ लो ये चीज। बोला सर जी समझ लो, बोला गुरुदेव समझ गए हम लोग, क्या समझ गए? बोला सर आपने मुझे बताया हुआ है पहले कि ये चीज है, क्योंकि इससे तुम्हारे दिमाग में पिक्चर हो जाएगी। अब देखो कुछ नहीं है, पढ़ो देखो, electric field strength is proportional to the density of the line force, electric field strength at a point is proportional to the number, number of lines, force cutting a unit area element. ठीक है, ये वही कहानी दी गई है हमें। अब हमसे पूछा गया, जल्दी बताओ, electric field of electric lines of force about a positive point charge R, बताओ क्या होती है, कैसी होती है? पॉजिटिव के लिए क्या होता है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, पॉजिटिव के लिए क्या होती है? देखो ए-, इसके अंदर देखो दो वर्ड होता है, एक होता है रेडियली। रेडियली का मतलब होता है कि जो आप लोगों की सरफेस, अगर कोई भी सरफेस अगर वहां पे आप बनाते हो तो उससे वो 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए जाएगी, यानी कि हमेशा क्या करेगी 90 डिग्री का। ठीक है बेटा, यूनिफॉर्म में टॉर्क जीरो होता है ना, स्टडी दोबारा जाके पढ़ ले, टॉर्क जीरो होता है, क्या जीरो होता है? फोर्स जीरो होता है मेरे भाई, टॉर्क जीरो कभी नहीं होता, फोर्स जीरो होता है। चलिए बताओ, पहला बताओ क्या होगा। बोला सर जी इन दोनों में देखो, अब इसी से कहते हैं चीजें। देखो बोला सर अगर मेरे पास पॉजिटिव चार्ज है तो क्या होती है? बोला सर फील्ड लाइंस क्या होती है? बोला सर रेडियली आउटवर्ड निकलती है, रेडियली आउटवर्ड ये निकलती है। मतलब क्या हुआ सर, इनके बीच में कितना एंगल है 90, इनके बीच में कितना एंगल है 90, यहां पे कितना एंगल है 90, यहां पे कितना एंगल है 90। तो जब भी ये एंगल 90 बनता है ना तो इसको हम लोग बोलते हैं रेडियली। क्या बोलते थे बेटा? रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन हमारी हो जाती है। क्या हो जाती है? रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन हमारी हो जाती है। तो तुम्हारे दिमाग में ये बैठ जाना चाहिए एकदम दिमाग के अंदर चले जाना चाहिए कि सर जी इसका मतलब क्या होता है। तो क्या हुआ, रेडियली आउटवर्ड, रेडियली आउटवर्ड है पॉजिटिव, अगर नेगेटिव होता है तो इनवर्ड। चलो ये बताओ, which of the following following is false for the electric field lines of force. कौन सा स्टेटमेंट इसके अंदर रॉन्ग है, कौन सा स्टेटमेंट इसके अंदर रॉन्ग है, जल्दी से स्टेटमेंट में बता दो क्या होगा। दूसरे का सी होगा। अरे भाई साहब इतनी तेजी से जाओगे, जल्दी बताओ। Who is the central academy, जल्दी बताओ फटाफट से, जल्दी से बताओ फटाफट से, जल्दी आंसर आना चाहिए भाई, जल्दी जल्दी सबका आंसर आना चाहिए मेरे भाई, जल्दी बताओ, जल्दी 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 सबका आंसर आ जाना चाहिए, धमाकेदार तरीके से आ जाना चाहिए भाई, जल्दी से बता दो, जल्दी से आंसर आ जाना चाहिए। क्या आ रहा है? सी आ गया, सी आ गया, सी आ गया, सी आ गया। ए कौन बोल रहा है? ओ हो हो, देखो ये या तो electric field line of force बोल दे या इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बोल दे, क्या बोल दे, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बोल दे, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बोल दे, और या फिर वो बोल दे यहाँ पे फोर्स लाइन, तो दोनों का मतलब एक ही होता है। बोला सर जी ऐसा क्यों? क्योंकि बेटा आप लोगों को आइडिया है ना कि सर हमारी जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस होती है वो क्या करती है, पॉजिटिव से स्टार्ट होती है, नेगेटिव से खत्म होती है। इनकी प्रॉपर्टी क्या होती है? बोले सर इनकी टेंजेंशियल जो लाइन होती है वो हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन देती है। बोलो ठीक है नहीं है? बोला गुरुदेव बिल्कुल करेक्ट कह रहे हैं आप। और उसके अलावा और क्या हो सकता है, they are always perpendicular to the surface of the charge conductor, बिल्कुल करेक्ट है। बोला सर ये ऑलवेज क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। बोला सर हमेशा क्या होती है, नब्बे करंट बढ़ाती है। बोला गुरुदेव बिल्कुल करेक्ट है। They are parallel and equally space in a region of the uniform electric field. बोला सर देखो अब इसने क्या बोला है, इक्वली, बिल्कुल करेक्ट है सर, इक्वली होती है। जब अगर हम लोग इनकी बात करते हैं, जब ये यूनिफॉर्म होता है तो ये इक्वल होती है, इनके बीच की डिस्टेंस इक्वल होती है। बोलो होती है नहीं होती है? बोला सर जी होती है। तो इसका मतलब कौन सा ऑप्शन है, they always form close loop. बोला गुरुदेव यही तो, यही तो गलत हो गया, यही तो गलत हो गया, मतलब यही हमारा आंसर राइट हो गया, क्योंकि क्लोज लूप कभी नहीं बनाती है, ये हमेशा क्या बनाती है, ओपन लूप बनाती है। क्लोज लूप का मतलब है कि जहां से आपने चलना स्टार्ट किया उसी पे जाके आप एंड कर रहे हो, राइट मेरे भाई, ठीक है। अरे बेटा सब्जेक्टिव आएगा तो तुम लिख नहीं सकते, तुम लिख सकते हो ना, सब्जेक्टिव ही मैं करा दूंगा, जब सैंपल पेपर मैं कराऊंगा तो उस टाइम पे तुम्हारा सब्जेक्टिव करा दूंगा, लेकिन अभी तुम्हें प्रैक्टिस भी तो होनी चाहिए ना, थोड़ी प्रैक्टिस कर लो। सब्जेक्टिव आएगा मैं कराऊंगा सब्जेक्टिव, कल आप लोगों के लिए मैं सैंपल पेपर लेके आऊंगा, उसके बाद मैं गैस पेपर लेके आऊंगा, तुम्हारा पेपर ही पेपर खिलाऊंगा, टेंशन ना लो बिल्कुल भी, ठीक है। क्लियर हुआ मेरे भाई? चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट सवाल है ये, बताओ which one of the following pattern of the electric lines of the force is not possible in the field due to the stationary charge. Stationary charge की वजह से कौन सा पैटर्न है वो यहां पे पॉसिबल नहीं है, जल्दी बता दो बेटा। अरे जितेंद्र बेटा एक चीज मुझे बता, तुमसे पूछ लिया जा, तुमसे बोल दिया जाएगा कि व्हाट, आ, कुछ भी पूछ लिया जाता है तो तुम उसको एक्सप्लेन कर सकते हो ना, जल्दी बताइए। ओके ठीक है, हाँ बेटा आ सकता है, देखो कोई फिक्स नहीं है, हो सकता है वो तुमसे ये वाला दे दे, इसमें से ऑप्शन ए बी सी डी में दे दे, ऐसा कोई फिक्स नहीं होता है। जल्दी से बताओ क्या होगा। बोला सर क्या हो जाएगा? बोला सर ये वाला पैटर्न कभी भी पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट है electric field lines are always curved. Curved का मतलब क्या होता है? कर्व्ड का मतलब क्या होता है जल्दी से मुझे बताओ। कर्व्ड का मतलब क्या होता है बताओ बताओ बताओ। कर्व्ड का मतलब क्या होता है, जल्दी से आंसर आना चाहिए। कर्व्ड का मतलब क्या होता है जल्दी बताइए। ऑलवेज कर्व्ड का मतलब क्या है, जल्दी से आंसर दीजिए, क्या आंसर आना चाहिए। देखो यहां पे आप लोगों को मैं अपने आप में तुम्हें बता रहा हूं कि केस बेस्ड स्टडी के क्वेश्चंस कैसे सॉल्व किए जाते हैं। अब उसमें लिखना है तो वो तो हम लोग लिख सकते हैं। अब मान लो ये ऐसे ही अगर मेरे पास सवाल आ जाता है तो मैं बोल दूंगा कि in above case, in above case only और only C option is not possible in the case of electric field lines. ठीक है, क्लियर बात है नहीं है? कौन सा ऑप्शन है? बोला सर सी और डी। देखो क्या बोला गया, in the field of a single positive और नेगेटिव चार्ज। बोला अकेले में कोई कर्व नहीं बनता है, अकेले में कोई कर्व बनता है कि ये तो वही बात हो गई सर मैं अकेला क्रिकेट मैच खेलने चला गया, टीम की जरूरत होती है क्रिकेट मैच खेलने के लिए, अकेला थोड़ी खेल लेते हैं। आगे बोला गया है in the field of two equal and opposite charges, बिल्कुल करेक्ट है भाई। ये देखो टू इक्वल हो और अपोजिट चार्ज हो, बोला सर जी बिल्कुल करेक्ट है, तो इनके बीच में भी हमारी कर्व्ड लाइन बन जाती है, बोला राइट है। In the field of two like charges, two like charges हो सकता है, बोला सर कोई दिक्कत की बात नहीं है। कौन सा ऑप्शन आ गया, कौन सा लग रहा है जल्दी से बता दो, कौन सा ऑप्शन लग रहा है? बोला सर इसका ऑप्शन जो लग रहा है मुझे वो लग रहा है डी। चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं, डी। नेक्स्ट बताओ, ये वाला बता दो, बताओ फटाफट से क्या आंसर होगा, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ क्या आंसर है इसका। बोला सर जी बोला गया है कि the figure below shows the electric field line due to the two positive charges. अब तुम्हें एक चीज बताओ, यहां से तुम्हारा पता है क्या हो रहा है, तुम केस बेस के क्वेश्चंस भी कर रहे हो और तुम एमसीक्यूज की भी प्रैक्टिस कर रहे हो, टू इन वन, दो, एक मेहनत में दो का कमाल, एक मेहनत में दो का कमाल, एक रुपए में दो रुपए का माल। बोलो वही चीज है यहां पे, वही चीज है कि एक रुपए में दो रुपए का माल है कि सर मैं केस बेस्ड स्टडी भी कर रहा हूं, साथ ही मैं क्या कर रहा हूं यहां पे एमसीक्यूज भी लगा रहा हूं जो मेरे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे लिए जरूरी है। बोला राइट है नहीं है, अग्री कर रहे हो नहीं कर रहे हो, कमेंट में आ जाना चाहिए यस, कमेंट में आ जाना चाहिए यस। बताओ क्या होगा, कौन सा ऑप्शन आ जाएगा? बोला सर देखिए आपने हमें बता दिया है कि जहां ये क्लोज होती है वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ ज्यादा होती है एज कंपेयर टू इसके, तो सर ई ए बराबर क्या हो जाएगा ई सी, और ग्रेटर देन किससे हो जाएगा ई बी। बोलो बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा ऑप्शन आ गया? बोला सर जी सी ऑप्शन आप लोगों का बिल्कुल एकदम धुआंधार तरीके से सही है। बोलो ठीक है नहीं है, बोलो ठीक है नहीं है, जल्दी से बताओ, जल्दी बोलो, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ फटाफट से, जल्दी आंसर आने चाहिए, जल्दी जल्दी आंसर आने चाहिए धुआंधार तरीके से। मजा तभी आएगा मेरे भाई, ऐसा मजा थोड़ी आता है ना कि सर जी हम तो मजे में बैठे हुए हैं, ऐसे नहीं आता मजा। मजा आता है जब दवादार दबा के लाइक ठुकता है।
सर तीन को फिर से समझा दो, तीन को फिर से समझाऊं बेटा। देखो तीन में आपसे बोला गया था कि इनमें से कौन सी फील्ड लाइन पॉसिबल नहीं है। देखो ये कब है, जब तुम्हारा इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, यूनिफॉर्म है, बोलो सर हो सकता है। ये कब है, जब तुम्हारा पॉजिटिव चार्ज है। ये कब है, जब तुम पॉजिटिव चार्ज का एक हिस्सा बना रहे हो, तो भी आप लोग बना सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। जल्दी बताइए नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल कर लिया है। चलिए एक सवाल पे और पे आ गए। देखो केस बेस्ड स्टडी किस पे आ गई है, टॉर्क के ऊपर आ गई है। अब टॉर्क जैसे ही है, बोला सर जी केस बेस्ड स्टडी में टॉर्क जैसे ही समझ, देखो ऐसे डायग्राम जब दिख जाए ना तो खुशी हो जानी चाहिए दिल पे कि अरे सर अब तो हम लोग इसको धुआं धुआं कर देंगे, पानी में डाल देंगे इसको। बेटा देखो अनन्य गोयल, देख तुझे समझा रहा हूं, चाहूं तो मैं इसको पांच मिनट में भी समेट दूंगा, लेकिन तुम्हें कोई क्वेश्चन नहीं आया तो बेटा ऐसा कोई कुछ नहीं होता है, ऐसा देखो ये चीज कभी नहीं होती है, ठीक है बेटा। सैंपल पेपर में करवाऊंगा, सैंपल पेपर में करवाऊंगा, don't worry don't worry don't worry, sample paper में करवाऊंगा, टेंशन ना ले मेरे भाई, टेंशन बिल्कुल ना ले, एकदम धमाकेदार तरीके से करेंगे। जल्दी से करो करो करो, समझ में आ गया? बोलो सर क्या है, बोलो सर ये है। अगर ये है तो देख यहां पे क्या हुआ, बोले सर हमें दे रखा है, क्या दे रखा है, बोला सर डाइपोल दे रखा है, इलेक्ट्रिक डाइपोल दे रखा है, और उसको कहां पे रखा है, बोले सर यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है। और जब तुमने डाइपोल को यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है तो force equals to torque not equals to zero और फोर्स इक्वल्स टू कितना हो जाता है जीरो, बात खत्म, ये तुम्हारा हो गया। बोला सर टू एक्सपीरियंस है और इक्वल और अपोजिट फोर्सेस को महसूस करते हैं, जो हमारी फोर्स की ये टॉर्क की कहानी होती है ना वही हमें यहां पे दी गई है, ठीक है। बोलो वही हमें यहां पे दी गई है, ठीक है, बोलो वो हमें यहां पे दे रखी है, ठीक है। चलिए बताओ, बोलो दिख रही है, बोलो सर राइट है, यही हमें है। सर आप मैथ्स भी पढ़ा देना, ठीक है, ओके। चलो देखो, बोला समझ में आ गया, बोला सर समझ में आ गया, इससे कहानी क्लियर है। चलो भाई आ जाते हैं सवालों के ऊपर। बताओ, पहला बोला गया कि the dipole moment of up dipole in a uniform external field is E का vector is P, then the torque acting on the dipole is, जल्दी बताओ टॉर्क कितना होगा, टॉर्क कितना होगा। पहले का जवाब आ जाना चाहिए, पहले का जवाब नहीं। अरे भाई gaming YT sir case base में एमसीक्यू नहीं आते बेटा, केस बेस में थ्योरी आती है ना, उसके थ्रू तेरे को सवाल कर रहे हैं ना, तो फिर तुम यहाँ पे एमसीक्यूज भी कर रहे हो और तुम यहाँ पे केस के भी क्वेश्चन कर रहे हो। अब ये केस बेस नहीं है क्या भाई, ये केस बेस नहीं है क्या, ये केस ही तो है पूरा कि स्टडी करो इस केस की, इसकी स्टडी करने के बाद में आंसर दे दो। जल्दी बताओ क्या आंसर आएगा इसका, इसका आंसर क्या आएगा, जल्दी जल्दी से आंसर आना चाहिए फटाफट से। अब जो गलत लिखेगा ना मैं उसी का नाम लूंगा, नहीं नहीं यार जो सही लिखेगा उसको लूंगा। जल्दी आंसर आ जाए। ओके ठीक है, ओसवाल का सैंपल पेपर करवाऊं, ओके ठीक है, तुम्हारे लिए मैं ओसवाल का करवा दूंगा, ठीक है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे भाई, तुम बोलते जाओ, ठीक है, ठीक है, मैं करवा दूंगा सर। ए और बी यही है, देखो यही है, ये होते हैं वो बालक, ये होते हैं वो बालक। बोले सर कौन से, जिनको हवा में तीर चलाने की आदत होती थी। बोला कैसे सर, ऐसा क्यों बोला? बेटा तुझे पता है ना, देख देख आधी समस्या, देखो तुमने ये तो गलत बता दिया, बोला सर राइट है। अब तुम मुझे एक चीज बताओ, तुम्हें अगर इतना सा पता हो कि torque is a vector quantity, अगर ये वेक्टर क्वांटिटी है तो सर डॉट प्रोडक्ट कैसे हो सकता है? बोला खत्म सर, एक ही ऑप्शन है ए, क्रॉस प्रोडक्ट होना चाहिए, डॉट प्रोडक्ट कभी नहीं हो सकता है। तो बी वाले बिल्कुल खत्म, ए वाले बिल्कुल राइट, एकदम तैयार हैं, धुआंधार तरीके से तैयार हैं, ठीक है, ए सही है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सर, ओके ठीक है, सबका कराऊंगा सबका। चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट बोला गया है कि एक डाइपोल है जिसके दो अपोजिट चार्जेस हैं, two opposite charge each of the magnitude, इतने का मैग्नीट्यूड है हर किसी का, और इनको दूरी पे रखा जाता है दो सेंटीमीटर की पे, और बोल दिया जाता है कि डाइपोल को हमने कहां रखा है, एक्सटर्नल फील्ड के अंदर रखा है, और कितना है टेन टू पावर फाइव की वैल्यू दे रखी है। बोला कि the maximum torque, maximum torque dipole पर कित, डाइपोल की वजह से कितना होगा, मैक्सिमम टॉर्क कितना होगा इलेक्ट्रिक फील्ड की, जल्दी बताओ जल्दी बताओ, जल्दी आंसर आना चाहिए, जल्दी बताओ, जल्दी आंसर बताइए, जल्दी आंसर बताइए, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए पाप, जल्दी आंसर आ जाना चाहिए सर, क्या होगा आंसर, फटाफट से आंसर आना चाहिए सर। डेरिवेशन, बेटा डेरिवेशन का शाम को सेशन लगा रखा है, इंपॉर्टेंट डेरिवेशन कौन कौन सी है वो मैं तुम्हें करा दूंगा, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। टोटल मैं दस डेरिवेशन कराऊंगा जो एग्जाम में तुम्हें देखने को मिलेंगी, उन दस को ही कराऊंगा, तो धुआंधार तरीके से चारों तरफ शेयर हो जाना चाहिए कि सर जी अब की बार तो खतरनाक पार। जल्दी बताओ क्या आंसर आ रहा है, अब की बार तो खतरनाक पार, ठीक है। तो देखो क्या हुआ, बोला गुरुदेव हमें पता होना चाहिए टॉर्क मैक्सिमम कब लगता है। बोला सर टॉर्क मैक्सिमम तब लगता है जब मेरा थीटा कितना होता है 90 डिग्री। तो कितना होता है टॉर्क, कितना हो जाता है? बोला सर पीई साइन थीटा आप लोगों का हो जाता है। अगर पीई साइन थीटा है तो ये हो गया वन, और यहां पे क्या हो जाता है पीई। अगर ये पीई है तो पी क्या होता है? बोला sir E Q dot two A, और टू ए का मतलब क्या होता है लेंथ। ई कितना दे रखा है? बोला sir ten to power five into में क्या दे रखा है, क्यू कितना दे रखा है? बोला sir one into ten to power minus six into में क्या आ जाएगा? बोला sir A, two A, two A का मतलब क्या होती है लेंथ सेपरेशन, तो कितना हो जाएगा two into ten to power minus two, ठीक है। तो ये आठ हो गया है, ये दो, तो दो गुणा दस की घात माइनस तीन, और newton metre is the right answer. यानी कि सर जी जिसने सी बोला है वो बिल्कुल एकदम धुआंधार तरीके से कर रहा है, जो सी बोल रहा है वो एकदम करेक्ट है, और जो डी बोल रहा है उसने तो पता नहीं क्या ही कर लिया है, उसको पता ही नहीं है, वो ऊपर वाला जाने क्या कर रहा है मेरे भाई, क्या कर रहा है। थ्री का बी, थ्री का बी। चलिए ये बताओ क्या होगा। बोला गया है, सुनो, बोला गया कि torque on a dipole in a uniform electric field is minimum when theta is, बताओ कब होता है। टॉर्क की बात की गया है कि मिनिमम कब होता है, मिनिमम। अब देखो बहुत सारे जो तेज होते हैं ना, स्मार्ट वाले, स्मार्ट लौंडे होते हैं ना बिल्कुल, तो वो क्या कर रहे हैं बेटा, वो बोल रहे हैं सर नब्बे लगा दो। बेटा नब्बे क्यों लगा दूं, यहाँ पे तेरा मिनिमम बोला है, मैक्सिमम थोड़ी बोला है ना। जब मिनिमम बोला है तो तू मैक्सिमम कैसे लगा रहा है? ऐसे ही तुम नंबर कटवा के आ जाते हो, फिर बोलते हो गजेंद्र सर हमने तो पढ़ा तो पूरा था। बोलो सर पढ़ा तो हमने पूरा था, ठीक है। हाँ बेटा डिटेल में कराऊंगा, वो टेन पांच से सात डेरिवेशन लेके आऊंगा जो डिटेल में कराऊंगा, उनको आप लोग करके बैठ जाइएगा, ठीक है, ठीक है मेरे भाई।
हाँ बेटा बिल्कुल डिटेल में आज शाम को आठ बजे जो सेशन होगा अपना यहीं पे, उसको मैं इतना डिटेल में कराऊंगा कि तुम बोलोगे सर डिटेल तो ऐसा ही होना चाहिए, मजा आ जाए नू, मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा खतरनाक तरीके से। क्या आंसर है? बोलो वाह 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 वाह, सी बोलने लग गया। अरे ढक्कन हो, साइन थीटा किस किस पे जीरो होता है? बोलो सर साइन थीटा की बात की जाती है तो साइन थीटा हमारा जीरो डिग्री पे भी जीरो होता है और वन एट्टी डिग्री पे भी जीरो होता है। तो सर यहाँ पे कॉस हमारा क्या होता है, मैक्सिमम एक होता है, और यहाँ पे कॉस की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन। किसकी होती है, कॉस की। तो भाई जहां कॉस मैक्सिमम है वहां हमारा साइन तो मिनिमम होना ही चाहिए। साइन हमारा क्या होता है, मिनिमम, यानी कि option number D is the right answer. D आप लोगों का क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट है। बोलो ठीक है, बोलो ठीक है, नहीं है, बोलो ठीक है, जल्दी बताओ बेटा। देखो सेकंड वाले को मैं बता देता हूं, आप लोगों का जो फॉर्मूला होता है ना टॉर्क का, वो आप लोगों को लगाना है। क्या होता है, बोलो sir torque is equal to होता है पीई साइन थीटा। यहां पे जो पी होता है ना बेटा, इस पी की बात की जाती है, ये होता है Q dot two A. Two A का मतलब होता है सेपरेशन। सेपरेशन का मतलब क्या हुआ, कितनी दूरी पे वो रखे हुए हैं। ठीक है, क्लियर है मेरे भाई, क्लियर है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ फटाफट से सर की समझ में आ गया। ये बताओ लास्ट वाला, when an electric dipole is held at angle of uniform, बताओ अब बताओ, अगर किसी एक्सटर्नल यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा हुआ है तो नेट फोर्स और टॉर्क कितना होता है, जल्दी बता दो। फोर्थ का क्या आएगा, अब तो तुम देख के ही बता दोगे, अरे तुम तो खिलाड़ी आदमी हो चुके हो बेटा। यस बेटा, दो बजे वाली क्लास चलेगी जो साइंस अड्डा के ऊपर होगी, जहां पे जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो छोटे क्वेश्चंस है ना दो और तीन मार्क्स के, वो मैं आज कराने वाला हूं आप लोगों को। वहां पे मैं कराने वाला हूं दो बजे, दो बजे मैं आप लोगों को मिलने वाला हूं, डोंट वरी। दो बजे चलेगी क्लास यहीं पे, दो बजे साइंस अड्डा पे क्लास चलेगी, ठीक है। जल्दी से ऊपर देखो, आपको दे रखा है प्लेलिस्ट दे रखी है, उसके थ्रू उस प्लेलिस्ट को आप लोग लाइक करके रख लो, देन कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम लोग स्विचिंग इजीली कर पाएंगे, कोई परेशानी नहीं होगी। क्या आंसर है? बोले सर जी बिल्कुल करेक्ट है। देखो सर ये कब होता है? बोले सर ये हमारा होता है नॉन यूनिफॉर्म के केस में। किसके होता है? नॉन यूनिफॉर्म के केस में। अगर ये नॉन यूनिफॉर्म में है, और सर ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि जब हमारा फोर्स और टॉर्क ना हो, बोलो ठीक है, और फोर्स और टॉर्क दोनों जीरो नहीं हो सकते, यानी कि सर एक ही बचा है, C option is the correct answer. चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट सवाल है ये लास्ट, लास्ट बता दो क्या होगा, लास्ट बता दो क्या होगा, जल्दी बताइए फटाफट से क्या होगा मेरे भाई। बेटा इनको करने के बाद में तुम्हारे एमसीक्यूज की आधी सी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी, आधी सी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। बेटा ऐसा नहीं है, केस बेस में कभी कभी वो एमसीक्यूज भी दे देता है और कभी कभी थ्योरेटिकल भी दे देता है। तो मैं आप लोगों के लिए कल जब सैंपल पेपर कराऊंगा तो उसके अंदर थ्योरेटिकल लेके आऊंगा, ठीक है, थ्योरेटिकल भी लेके आऊंगा, डोंट वरी, थ्योरेटिकल भी मैं लेके आऊंगा, ठीक है। सर कंफ्यूजन हो रहा है, सॉरी कि बोला सर एक क्लास यहां एक वहां पे।
सर दो गलत है, दो गलत क्या है भाई, दो कौन सा गलत है? अरे सही तो है ढक्कनों, सही है, कंफ्यूजन हो रहा है। चलो एक काम करते हैं, चलो एक काम करते हैं, सुनो सुनो सुनो, एक काम करते हैं, कल से हम ये करेंगे, कल से मैं टीम से कह देता हूं, कल से, चलिए आज जो प्रॉब्लम हो रही है ओके, कल से सुबह वाली जो क्लास होगी ना मेरी 11 बजे वाली, वो मैं साइंस पे लूंगा, उसके बाद में फिर दोनों चीजें हैं ना वो आपको यहीं पे मिल जाएंगी, ठीक है, don't worry, कल मैं आप लोगों के लिए जो भी कराऊंगा, ठीक है। चलिए कल वाला एमसीक्यू जल्दी बताओ तो फिर कल वाला है तो क्या आंसर आएगा, अगर कल वाला है तो बता दो क्या आएगा। ए है सर जी, ए है, बी है, सी है, डी है, क्या आएगा बता दो, जो बताओ क्या आंसर है। बोलो सर जी इसको अगर मैं देखता हूं तो देखो हमें क्या पूछा गया है, हमसे पूछा गया है टॉर्क और पोटेंशियल एनर्जी। बोलो सर टॉर्क होगा तो साइन थीटा आएगा, कॉस थीटा नहीं आएगा, तो ये खत्म। और आगे बोला गया है सर कभी भी पोटेंशियल एनर्जी के अंदर देखो, अब इसने पता है क्या किया है, इसने पता है क्या किया है, तुम्हें उल्लू बनाने के लिए, तुम्हें उल्लू बनाने के लिए इसने क्या कर दिया, देखो खेल गया है। बोले सर देखो PE sine theta, PE sine theta, PE sine theta, बोला करेक्ट है, लेकिन यहां पे माइनस पीई कॉस थीटा है, टू पीई कॉस थीटा है और टू पी। तुमने एक लाइन को पढ़ा है, यहाँ पे क्या दे रखा है, potential energy of the dipole to be to be zero when the theta is 90। यार 90 कौन जीरो होता है, बोला कॉस थीटा 90 होता है, 90 पे जीरो हो जाता है, यानी कि सर कॉस थीटा आएगा, 2 कहां से आ सकता है, बोला नहीं आएगा। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ए ऑप्शन क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। सर सर दो का डी आएगा, सर दो का डी आएगा, चलो दो का डी आएगा, चलो देख लेते हैं। अरे मेरे भाई दो का डी आएगा, देखो क्या है दो, वाह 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 मेरे भाई वाह, तुम होते हो देखो होशियार चंद, होशियार चंद कौन से होते हैं, ऐसे बच्चे होते हैं सर आपका गलत है डी आएगा। अरे भाई, अरे भाइयो, अरे भाइयो, वाह वाह मेरे भाई वाह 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 वाह। तुमने डाइपोल पढ़ा है पहले कभी, डाइपोल देखा है ना? इलेक्ट्रिक डाइपोल में क्या लिखते हो मेरे भाई, क्या लिखते हो, पढ़ो ढंग से। अब बोलो सर इलेक्ट्रिक डाइपोल में ये माइनस होता है, ये प्लस होता है, और इन दोनों के बीच की क्या होती है सेपरेशन, वो कितनी होती है टू ए, ठीक है टू ए। तो बेटा ये क्या बोला गया है, देख पढ़, separated by a distance of 2 centimetre, मतलब बेटा इसकी वैल्यू तुझे दे रखी है 2 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर। एग्जामिनर भी चालाक है, एग्जामिनर भी तुम्हारा काका है भाई साहब, वो तुम्हें फंसाने के लिए सवाल दे देता है, ठीक है, सवाल दे देता है तुम्हें फंसाने के लिए, सवाल दे देता है, ठीक है, सवाल दे देता है फंसाने के लिए। उसने तुम्हें बोल दिया सेपरेशन दे दी है, पर तुम कैसे डिसाइड कर रहे हो कि सर 2 सेंटीमीटर आएगा 3 सेंटीमीटर आएगा, ठीक है, बोलो कैसे डी आएगा? वो तो भाई डी वाले तो खत्म चंद है, फोर वाले का सी है, हाँ तो फोर वाले का तो सी है, वो तो खत्म चंद है भाई। जो ये डी बोल रहा है ना सेकंड का, वो तो बिल्कुल खत्म, वो तो खत्म है, बिल्कुल बिल्कुल खत्म हो चुके हैं, उनको तो ऊपर वाला भी नहीं छोड़ सकता। अच्छा क्या होता है भाई, ये बिल्कुल करेक्ट है। सर वॉइस नहीं आ रही है भाई, ऐसे नहीं हो सकता सर सारी क्लास वही लूं, ओके चलो देखते हैं, डोंट वरी डोंट वरी, जल्दी बता। आशु सर सारी क्लास वही लो बेटा, देखते हैं, चलो डोंट वरी डोंट वरी, जल्दी से बताओ फटाफट से। समझ गया, समझ गया ना अब? मतलब ऐसे गलती में एग्जामिनर बुरा होता है। एग्जामिनर बुरा पता है क्यों होता है? क्योंकि वो तुम्हारे सोचता है कि बच्चा पता है डेढ़ शाना होता है, उसको किसी ने पढ़ाया तो है नहीं है, उसको तो ये बोल दिया गया है टू ए इनके बीच की दूरी होती है। अब वो अपनी तरफ से अजम्पशन लेता है क्योंकि टीचरों ने उनके डाउट क्लियर किए नहीं है, तो अपनी तरफ से अजम्पशन क्या लेता है, बोला सर टू ए बरा टू ए है और हमारा टू ए, तो ए की वैल्यू हमें दे रखी है, टू ए कर दो तो टू ए क्या हो जाता है, ये हो जाता है, तो इसलिए तुम लोग हो जाता है। <laughs> सर सर टाइम दिया करो, सर कुछ टाइम का लैप्स दिया करो, ठीक है, ओके, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। चलो मेरे भाई नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट पे चलते हैं, बोलो नेक्स्ट। चलो भाई अब यह आ गया है तुम्हारा केस बेस्ड स्टडी का, जो तुम लोगों को डर लगता है वो है ऑप्टिकल फाइबर। ऑप्टिकल फाइबर पे आ गया है, ऑप्टिकल फाइबर पे बेस्ड तुम्हारा ये आ गया है पूरा का पूरा। ओपी सर ओपी। <laughs> चलो भाई जल्दी बताओ सर, पांच का ए होगा। हाँ बेटा पांच का, पांच का ए ही है, ए ही होगा पांच का। चलो बताओ, बोलो सर फाइबर को देखते ही ऐसा लगा जैसा उड़ता हुआ तीर हमारे पास आ गया है, फाइबर को देखते ही, ठीक है सर, मजा सर मजे करो। <laughs> जल्दी बताओ, सही बताओ। अरे सब होंगे, टेंशन ना लो यार। सर जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। यस बेटा इसी में से आएगा, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ आंसर क्या होगा, फटाफट से आंसर आना चाहिए, जल्दी से आंसर, जल्दी बताओ बेटा। यार बहुत तेजी से मैसेज चल रहे हैं तो नहीं देख पाता मैं। तो ये क्या है, बोला सर ऑप्टिकल फाइबर है। ऑप्टिकल फाइबर को देखते ही मेरे दिमाग में क्या आ गया, बोला सर ऑप्टिकल फाइबर किस पे बेस्ड है, T I R, T I R, बात खत्म है। देखो ये लिखा हुआ किस पे बेस्ड है, phenomena of total internal reflection. Optical fibre are fabricated with high quality composited glass and quartz fibre. तो ये याद रखिएगा किस किस से बनी हुई होती है, इससे बनी होती है। Each fibre consist of core and cladding, core और क्लेडिंग को कंसिस्ट करती है, ठीक है मेरे भाई, कोर और क्लेडिंग क्या करती है सर, जल्दी बताओ। यस बेटा बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, T I R T I R T I R, work on the principle of T I R. चलो टी आई आर के एक दो एग्जांपल और लिख दो। सर पहली बार ऐसा हो रहा है कि मैं क्वेश्चंस को <laughs> क्वेश्चंस को क्या है, पहली बार ऐसा मैं क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहा हूं। ओके बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया यार, करोगे यार, करोगे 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 बेटा। देखो थोड़ा फास्ट, थोड़ा फास्ट जल्दी बताइए, बोलो। बोला गुरुदेव ये है, ईच फाइबर इतना है, the refractive index of the material core is higher than the cladding. भाई कोर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किससे, जो हमारी क्लेडिंग होती है उससे ज्यादा होता है। When a single, when a signal in the form of light is directed at one of end fibre at suitable out of the other end. तो ये क्या होता है, इजीली क्या होता है, अंदर से अगर इसको दोगे तो दूसरी तरफ से ये निकल जाता है, और इसके अंदर क्या होता है, टी आई आर होते रहते हैं। जैसे देखो तुमने लाइट दी, लाइट की तो यहाँ पे गई, यहाँ से मीडियम चेंज हुआ, ये यहाँ पे पहुंची, यहाँ से टिकरा के इधर आ गई, इधर आ गई, तो ये क्या है, पूरी प्रोसेस के अंदर टीआईआर होता है, एंड में क्या होती है, बाहर निकल जाता है। तो बेसिकली वैसी, जल्दी बताओ, बोलो जल्दी बताइए, बोलो ठीक है। अब चलते हैं आगे, बताओ क्या होगा, जल्दी से मुझे आंसर दीजिए क्या होगा, जल्दी जल्दी आंसर आने चाहिए सबके, ठीक है, जल्दी बताओ, ठीक है मेरे भाई, जल्दी बताओ बेटा। न्यूमेरिकल आएंगे। अरे अब हम लोग सर डेरिवेशन कब होगा? बेटा डेरिवेशन रात को होगा, ठीक है, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। Physics आने लगा समझ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए देखिए क्या हुआ। बोला गुरुदेव देखो, which which of the following statement is not true, बताओ कौन सा इसके अंदर ट्रू नहीं है, ठीक है। अब देखो जो तुमने वहां पे पढ़ा है ना उसी की बात है, जो तुमने वहां पे पढ़ा है ना उसी की बात है। कौन सा स्टेटमेंट आएगा बोलो, कौन सा स्टेटमेंट आएगा जो इसका ट्रू नहीं है? बोलो मेरे भाई, कौन सा स्टेटमेंट आएगा जो इसका ट्रू नहीं है? बोल दो जल्दी से आंसर, बोलो कौन सा स्टेटमेंट है जो ट्रू नहीं है, बोलो क्या बोला गया है? बोला गया है the refractive index of the material core is less than, जबकि हमने पढ़ा था ग्रेटर देन, क्या होता है ग्रेटर देन, तो यही ऑप्शन हमारा सही है। बोलो ठीक है नहीं? बी आएगा सी, रुको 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 रुको, क्या था लेस देन, हमें पूछा स्टेटमेंट not true, अरे not true बोला है ना, not true कौन सा है जल्दी बताओ, जो सही नहीं है। अरे जो सही नहीं है बी तो आएगा ना, जो सही नहीं है। क्यों? देख तुझे पहले ही मैंने ये बोला था लाइन पढ़ लिया करना। देखो क्या बोला गया है, देखो क्या है, the refractive index of the core is higher than that of clad. Higher होता है ना बेटा, कैसे तुम लोग सी लिख रहे हो, सी कैसे लिख रहे हो, सी कैसे लिख रहे हो, कैसे लिख रहे हो, जल्दी करो। आगे बोला गया देखो, आगे बोला गया कि what is the condition for the total internal refraction occur, क्या कंडीशन होती है? बोला sir I should be greater than C, तब जाके ये कंडीशन होती है, नहीं तो नहीं होगी। कौन सा ऑप्शन आ गया जल्दी बताओ, कौन सा ऑप्शन आ गया इसके अंदर, जल्दी बोल दो क्या हो जाएगा, बताओ जल्दी से। बोला सर देखो कौन सी कंडीशन होती है, देखो अगर सर इसकी मैं बात कर रहा हूं ये लेस देन सी से होगा तो यहां पे रिफ्लेक्शन होगा, अगर ये बराबर इसके होगा तो ये इमर्ज आउट होगी सरफेस से, अगर ये ग्रेटर देन होगा then इसका क्या होगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्ट क्या होता है, टीआईआर होता है, टीआईआर क्या होता है, होता है। तो क्या हो जाएगा भाई, angle of incident must be equals to the must be greater than the critical angle. बोला गुरुदेव बिल्कुल एकदम धुआंधार, एकदम कातिलाना जवाब, एकदम कातिलाना जवाब आप लोगों का है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है मेरे भाई। चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट सवाल है ये बहुत प्यारा, which of the following is not an application of TIR. कौन सा इसके अंदर टीआईआर के एप्लीकेशन नहीं है? जल्दी से एक बार आंसर दे दीजिए, जल्दी से आंसर दे दीजिए, क्या होगा टीआईआर की कौन सी एप्लीकेशन नहीं है मेरे भाई? टीआईआर की एप्लीकेशन कौन सी नहीं है, जल्दी बताओ। <laughs> जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, जल्दी से आंसर आना चाहिए फटाफट से। क्या आंसर होगा मेरे भाई? बोलो sir which of the following कौन सा है, कौन सा जो इसका जवाब नहीं हो सकता इसके अंदर से आंसर आ जाना चाहिए। अरे इसके अंदर आंसर आ जाना चाहिए, बताओ कौन सा जवाब है, कौन सा जवाब है, फटाफट से आंसर आना चाहिए मेरे भाई, जल्दी से, जल्दी से आंसर आना चाहिए। क्या आंसर होगा इसका? बहुत प्यारा सवाल है, बोलो जल्दी से, कौन सा एप्लीकेशन नहीं है? बोला सर देखो टोटल रिफ्लेक्शन ऑफ प्रिज्म, बोला सर जी देखो मिराज होगा, क्या बोला नॉट एन एप्लीकेशन ऑफ, ये होगा। बोला sir total internal reflection prism का, बोलो होगा या नहीं होगा? बोला सर बी और सी बोल रहे हैं, बी। अरे यार डायमंड तारो, वो जो हमारा हीरा होता है उसका चमकना, जो हीरा चमकता है क्या वो होता है नहीं होता है? ठीक है जल्दी बताइए फटाफट। बेटा कल होंगे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, कल मैं कराऊंगा, कल आप लोगों के कल से सारी चीजें स्टार्ट हो जाएंगी। तो क्या हो गया है, सी आप लोगों का हो जाएगा कि सर ये आ जाएगा splitting of the white light through a prism. बेटा आप लोगों की क्या ये टीआईआर होता है? बोले सर देखो हम लोग जो व्हाइट लाइट को डालते हैं इसको ऊपर तो ये स्प्लिट आउट होती है कि रेड कलर इस तरीके के कलरों में स्प्लिट आउट होती है, तो क्या ये टीआईआर है? बोला गुरुदेव नहीं है ये टीआईआर, इसको टीआईआर तुम लोग नहीं बोल सकते हो। कैसे टीआईआर बोल सकते हो? नहीं बोल सकते हो, नहीं बोल सकते हो। तो यानी कि ऑप्शन कौन सा हो गया है इसका, ऑप्शन कौन सा आ जाएगा? बोला सर ऑप्शन आ जाएगा सी। आगे बोला है कि optical, optical fibres are used extensively to transmit, क्या चीज को ट्रांसमिट करते हो, किस चीज को ट्रांसमिट करते हो, इसको क्या चीज ट्रांसमिट करते हो? मिराज क्या है बेटा? मिराज का मतलब क्या होता है जल्दी बताओ, कोई मुझे बताएगा? मिराज ये गुटका नहीं है, कहीं तुम लोग गुटका समझ लो, मिराज गुटका, मिराज वो वाला नहीं है भाई, मिराज नहीं है। अरे यार तुमने रेगिस्तान में नहीं देखा कि रेगिस्तान में हमें पानी का आभास होता है सर कि दूर से, तो वही हमारा पूरा फिनोमिना होता है, ठीक है। जल्दी बताइए। बोला ए ए ये सर ये तो बस बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। क्या आ गया है? ऑप्टिकल सिग्नल्स। चलिए हमने एक कर लिया है ये। अब आ जाते हैं इस वाले पे। यहां पे बोला गया है, देखो क्या बोला गया है, read the case study based question. अब मैंने पहली लाइन पढ़ी, क्या है, consider a thin P type silicon semiconductor, बात खत्म। जैसे ही सेमीकंडक्टर वर्ड पकड़ लिया ना, ठीक है, जल्दी बताओ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बोलो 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 बोलो, हाँ मिराज एक टाइप का इल्यूजन है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। मैं देखा कहीं तुम लोग ये सोच लो, ठीक है, मैं सोचा कि सही कहीं तुम लोग ये सोच लो कि सर जी मिराज एक गुटखा होता है, तो गुटखा थोड़ी होता है भाई, ये वो थोड़ी है ना कि जुबा केसरी, वो नहीं है भाई, तो स्त्री नहीं कहना है, ठीक है, डोंट वरी। जल्दी से मुझे आंसर दो, क्या होगा, जल्दी बताओ, जल्दी से बता दो। बोला गया है सर इसके अंदर सेमीकंडक्टर आ गया, और सेमीकंडक्टर देखते ही चेहरे पे मुस्कान आ जानी चाहिए। कैसे सर जी? बोले सर कैसे? <laughs> जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। देखिए अब क्या बोला गया है सर जी, सेमीकंडक्टर की बात की गई है, बस सेमीकंडक्टर है तो बात खत्म। बोला सर सेमीकंडक्टर तो गजेंद्र सर ने ऐसे पढ़ा दिया है जैसे उड़ता हुआ एकदम मजे आ जाए। देखो क्या है, हमने पी टाइप को सिलिकॉन को कंसीडर किया है, बोला है by adding the precious a small quantity of the pentavalent impurities, बिल्कुल करेक्ट है। बोला सर पेंटावेलेंट इंप्योरिटीज को एड ऑन करोगे, ठीक है, part of the P silicon wafer can be converted into N type. अब देखो क्या है भाई साहब, गलत तगड़ा लेवल पे है। देखो थोड़ा घुमाने के लिए बोला है कि अगर मैं सिलिकॉन के अंदर, देखो ये पी टाइप सिलिकॉन, ये क्या है, पार्ट पी सिलिकॉन है ना, तो यहाँ पे क्या है, सिलिकॉन के अंदर अगर तुम लोग पेंटावैलेंट इंप्योरिटीज को ऐड करते हो तो क्या होता है, बोले सर पेंटावैलेंट का मतलब क्या होता है, जिसके आउटर सेल में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, पांच इलेक्ट्रॉन है तो चार क्या करेंगे, इनके साथ घूमने चले जाएंगे, मूवी देखेंगे, बाकी एक बेचारा रह जाएगा मेरी तरह, वो अकेला यहाँ पे बैठा रहेगा, अकेला बैठा रहेगा तो ये क्या होगा, बोले सर इलेक्ट्रॉन होगा, इलेक्ट्रॉन होगा तो यहाँ पे किसका अमाउंट ज्यादा होगा, बोले सर इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन इकट्ठे होते जाएंगे, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन क्या होते जाएंगे, वो इकट्ठे होते जाएंगे, ठीक है। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ फटाफट से, बोलो सर क्लियर बात है, एकदम करेक्ट बात है, मान गए भाई, ठीक है सर वो न्यूमेरिकल भी करवा दो जो न्यूमेरिकल, ठीक है ओके ठीक है, अरे आएंगे अभी। इसके बाद में मैंने देखो सात या छह या सात मैंने तुम्हारे लिए केस रखे हैं, उसके बाद में कम से कम नहीं तो तीस से पैंतीस मैंने तुम्हारे लिए असर्शन रीजन रखे हैं, जिससे तुम लोग कर दो धुआं धुआं, कर दो धुआं धुआं। सेकंड क्लास आज का रात को आठ बजे होगा इस पे, और दूसरी जो क्लास है आप लोगों को देखो, ये देखो एक चीज याद रखा करो तुम लोग, पता है क्या किया करो तुम लोग, पता है क्या किया करो, तुम्हारे लिए पूरी की पूरी देखो प्लेलिस्ट हमने लगा के रख रखी है। देखो कहां, तो हाँ तुम लेक्चर देखते हो ना, वहीं पे देखो तुम्हें मैं समझा देता हूं एक बार के लिए, तुम्हें थोड़ा आइडिया लग जाएगा। तुम लोग पता है तुम लोगों को कुछ पता ही नहीं चलता है, इसलिए मैं बोल रहा हूं। देखो अभी तुम जहां क्लास ले रहे हो वो चैनल ये है, ठीक है। अब मेरी बात सुनना, एक पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है। देखो अभी ये क्लास चल रही है मेरी, बोलो क्लास चल रही है, बोला राइट सर जी चल रही है। अब ये जो क्लास चल रही है ना, इसी के यहां तुम्हारे देखो एक लिंक दिया जाता है, जो भी मेरी नेक्स्ट क्लास होती है ना उसका लिंक यहां पे मिल जाता है। इस पे जाओगे तो तुम्हें मेरी जितनी भी क्लासेस आज होने वाली है ना वो सारी की सारी यहां पे दिख जाएंगी। कौन कौन सी होंगी आज देखो, यहां पे देखो ये रही, ये कब की है? बोला सर जी ये मेरी जो है ना, ये वाली जो मेरी है ना, ये कहाँ की है? बोला सर ये वाली मेरी शाम को यहाँ पे जो होगी आठ बजे वो है। देखो ये रही आठ बजे जो होगी वो है। अब इसके अलावा मेरी एक क्लास और है, उसका लिंक भी मैं यहाँ पे डलवा देता हूं, टीम से बोल देता हूं वो लिंक यहाँ पे डाल देगी। यहाँ पे देखो जहां तुम वीडियो देख रहे हो ना, यहीं पे उस वीडियो का लिंक भी आपको मिल जाएगा, यहां पे लिंक मिल जाएगा, तुम यहां से उसको जा पाओगे, ठीक है, ठीक है। तो टेंशन ना सर, प्लेलिस्ट सेव आपकी, हाँ तो प्लेलिस्ट को सेव कर लो, सेव कर लो प्लेलिस्ट को, ठीक है, सेव कर लो। और मैं एक बार टीम से कह देता हूं कि भाई वो तुम्हारे लिए है ना, जो मेरा नेक्स्ट क्लास का लिंक है ना, वो भी इसके अंदर पिन कर देगा। रोहित भाई नेक्स्ट क्लास का पिन कर दे इसमें ऊपर ही, ठीक है, ठीक है मेरे भाई, तो वो अभी पिन हो जाएगा नेक्स्ट क्लास का भी लिंक। तो नेक्स्ट क्लास का लिंक है वो पिन हो गया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, ओके मेरे भाई, तो टेंशन ना लो, ठीक है। तो तुम लोग बस ध्यान रखो यार, बस पढ़ते रहो, पढ़ना जरूरी है। अब देखो क्या दे रखा है, बोला गुरुदेव अगर इसको मैं देखता हूं तो क्या दे रखा है मुझे, PN junction PN P type semiconductor की बात कर रखी है, ठीक है, ठीक है, बताओ, बोलो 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 जल्दी सर। अब देखो क्या हुआ, और पीडीएफ कहां मिलेगा, तो लो पीडीएफ भी बता देता हूं तुम्हारे लिए, पीडीएफ का भी बता देता हूं। देखो जहां तुम ये वीडियोस देखते हो ना, देखो ये जो प्लेलिस्ट है तुम्हारी, इस पे तुम जाओगे, जिस भी क्लास की तुम्हें वीडियो चाहिए, जैसे मान ले इसकी चाहिए तुझे, इसकी पीडीएफ चाहिए, इसकी पीडीएफ चाहिए, या कल वाली की पीडीएफ चाहिए, कहीं की भी पीडीएफ चाहिए तुझे, ठीक है, कहीं की भी पीडीएफ चाहिए, वो सारी की सारी क्या होती है इसके अंदर आ जाएंगी। देखो ठीक है, अब देखो सबसे पहले मान लो मुझे चाहिए सर इसकी, ठीक है, इस वाली क्लास। अब देखो इसकी चाहिए मुझे पीडीएफ, इस पे पीडीएफ चाहिए तो इस पे जाओ, यहां पे देखो पीडीएफ का लिंक यहां पे आ जाता है ऊपर ही आपको देखो ये पीडीएफ का लिंक भी आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है, डोंट वरी, ठीक है, बोलो देखो सारा तुम्हें मिल जाएंगे, पीडीएफ्स के लिंक आप लोगों को मिल जाता है, डोंट वरी, टेंशन ना लो। यहीं पे देखो तुम्हें सारी की सारी चीजें मिल जाती है, जैसे ये रहा, जैसे इसका देखना है तुम्हें निचोड़ का, इसके अलावा इसका देखना है, देखो ये रहा तुम्हारा, इस निचोड़ का देखना है तो यहाँ पे देखो तुम्हारा ये रहा, देखो पीडीएफ कहाँ होती है, देखो ये रही, ये देखो यहाँ पे कमेंट होता है लिंक, देखो ये रहा डाउनलोड सेशन पीडीएफ, तो इस पे जाना होता है और ये तुम्हें ऐप के ऊपर लेके जाती है, तो ऐप से डाउनलोड करना पड़ता है। समझ में आ गया? अब बार बार से मैं मत कमेंट करना कि सर यहां पे मिल रहा है या नहीं मिल रही है, पीडीएफ कहां मिलेगी, ठीक है, समझ में आ गई। अब मुझे सिर्फ यहां पे पढ़ाने दो, अब कमेंट पे इसमें मत करना कि सर पीडीएफ कहां मिलेंगी कहां नहीं मिलेंगी, अब मैं पढ़ाना चाह रहा हूं, पढ़ाने दो। चलिए समझ में आ गया होगा, ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब ये देखो नेक्स्ट लेक्चर है, उसका लिंक भी तुम्हारे कमेंट सेक्शन के अंदर आ गया है, नेक्स्ट लेक्चर का कमेंट सेक्शन के अंदर आ गया है मेरे भाई, ठीक है, तो इसको कर लो, ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर का आ गया है तो इसको क्या कर दोगे, इजीली तुम लोग ले पाओगे और कर पाओगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है मेरे भाई, ठीक है, इजीली तुम कर पाओगे, कोई समस्या की बात नहीं है, कोई समस्या की बात नहीं है, ठीक है मेरे भाई, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ये तुमने पढ़ लिया है, सारा हो गया है। चलो देखिए अब चलते हैं आगे, अब सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं, सिलसिला नहीं सिलसिला, ठीक है, ये क्लास कब तक चलेगी? जब तक चलेगी जब तक है जान। जल्दी बताओ, सवाल में बोला गया। यस बेटा, यस यस यस, बहुत बढ़िया। देखो तुम्हें अब मैं हिंट दे रहा हूं, तुम्हें समझा रहा हूं, थोड़ा सा समझ लेना। देखो जब भी बात की जाती है ना सेमीकंडक्टर की, तो सेमीकंडक्टर जो आप लोगों का होता है ना बेटा, ये बहुत अच्छा आदमी होता है। बोला सर क्यों होता है? बोला सर ये पता है पलटू होता है, इसको बोला जाता है, लिख लो यहां पे पलटू। क्या है? पलटू। बोला सर ऐसा क्यों, पलटू क्यों बोल रहे हो? क्योंकि बेटा जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है ना, तो ये क्या करने लगता है, टेम्परेचर तुम इंक्रीज करोगे तो ये क्या करने लग जाता है, कंडक्टर की तरह बिहेव करने लग जाता है। और जब तुम टेम्परेचर को डिक्रीज कर देते हो तो ये क्या करने लग जाता है, इंसुलेटर की तरह बिहेव करने लग जाता है। समझ में आया? बोलो ठीक है नहीं है? तो इस तरीके से तुम्हें पता होना चाहिए इनके बारे में। तो क्या आंसर आएगा, जल्दी बताओ क्या आंसर आएगा, जल्दी बता दीजिए क्या आंसर आएगा। बेटा पीएन जंक्शन समझा दूंगा, जल्दी जल्दी बताओ क्या आंसर आ रहा है, फटाफट से आंसर आना चाहिए कि sir how can P type semiconductor converted into N type semiconductor. बताओ पी टाइप सेमीकंडक्टर को कैसे आप लोग एन टाइप सेमीकंडक्टर में कन्वर्ट कर सकते हो? बोलो पी टाइप को एन टाइप में, पी टाइप को एन टाइप में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, जल्दी से मुझे बताओ। बेटा है, अरे यार मैं बोल रहा, अभी मैं बात कर लूंगा, डोंट वरी, ठीक है, अभी हो जाएगा, don't worry don't worry don't worry don't worry, tension ना लो, ठीक है मेरे भाई, टेंशन बिल्कुल भी ना लीजिए। अब मेरे को बताओ, समझ में आ गया सबको? ए ए ए, बहुत बढ़िया, क्योंकि सर पेंटावैलेंट लगा दो, बात खत्म। आगे बोला गया कि which of the following is not true in the case of N type semiconductor. देखो क्या बोला गया, याद रखना, देखो सुन लो, एन टाइप सेमीकंडक्टर होता है ना बेटा, याद रखो, मैं कुछ वर्ड्स लिख रहा हूं उनको याद रखना। एन टाइप और पी टाइप, एन टाइप और पी टाइप के अंदर बात की जाती है ना, तो यहां पे मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स कौन होते हैं, जो मेजोरिटी ऑफ चार्ज कैरियर्स होता है ना बेटा जी, उसको बोला जाता है यहाँ पे होल्स, वो इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स आप लोगों के होते हैं। इसके अलावा जो हमारे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स होते हैं ना, जिसको आप लोग बोलते हैं माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स, वो कौन होते हैं, होल्स, ठीक है। एक होता है मेजोरिटी जो मेजर में होता है, और यहां पे कौन होता है सर, मेजर्स में क्या होता है, बोला सर मेजर में कौन होता है, बोला सर होल, और माइनॉरिटी में कौन होता है बेटा जी, इसके अंदर होता है माइनॉरिटी में इलेक्ट्रॉन। अब यहां पे देखिए एन टाइप के अंदर क्या होती है, इलेक्ट्रॉन्स की कंसंट्रेशन ज्यादा होती है एज कंपेयर टू होल्स की कंसंट्रेशन से। बोलो राइट है गुरुदेव। यहां पे होल्स की कंसंट्रेशन ज्यादा होती है एज कंपेयर टू इलेक्ट्रॉन्स की कंसंट्रेशन से। बोलो ठीक है नहीं बचुआ, बोलो ठीक है नहीं है मेरे भाई, बोलो ठीक है नहीं है, बोलो ठीक है नहीं है मेरे भाई, बोलो ठीक है गुरुदेव। तो देखो पढ़ो, which one of the following is true about an N type. N type के केस में कौन सा ट्रू है, बोला गया concentration of electron is less than the holes. बोला सर ऐसा नहीं है, हमारे एन टाइप में क्या होता है, concentration of electron is greater than होती है होल्स। बोला खत्म सर जी ये तो। बोला concentration of electron is more than the holes and concentration of electron equals to the hole. बोला नहीं है, और ये भी नहीं है। बोला सर अगर ऐसा केस होता ना जहां पे ये दोनों की कंसंट्रेशन बराबर होती है, जहां पे इनकी कंसंट्रेशन बराबर होती है, ऐसा कौन सा केस पढ़ा है हमने? बोला सर नहीं पढ़ा है हमने, तो दोनों में अलग अलग पढ़ा हुआ है। बोला ठीक है, ठीक है बचुआ, तो कौन सा हो जाएगा? बोला sir ji B will be the right answer regarding this. धुआं धुआं क्या है? धुआं धुआं, बी होगा या सी होगा? सेकंड वाला है ना, सेकंड सेकंड है। क्या बोला है? Which is true about an N type. अरे एन टाइप का केस बोला है ना, एन टाइप में कौन सा सही है? बोले सर एन टाइप में एन टाइप सेमीकंडक्टर, और यहां पे पढ़ना एक बार, एन टाइप में कुछ और थोड़ी लिखा है। बोला गया देखो पढ़ो, to the content P and N type और जंक्शन पी एंड एन रीजन, ठीक है। बोला गया है देखो ये रहा, डिफ्यूजन किसके अंदर होता है बेटा? एन टू पी होता है, एन टू पी डिफ्यूजन होता है, और आपका drift diffusion holes from diffuse holes from the P to N type, P to N type, और इलेक्ट्रॉन्स डिफ्यूज होते हैं एन टू पी टाइप, ठीक है। समझ में आ गया? बोलो समझ में आ गया? बताओ समझ में आ गया? बोलो ठीक है, नहीं है जल्दी से आंसर दे दीजिए। बोलो ठीक है, बोलो ठीक है गुरुदेव, क्या क्लियर है? क्लियर है, बोलो क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। हमें क्या बोला है ना, ट्रू पूछा है ना, ट्रू तो यही है। बोलो ठीक है, नेक्स्ट सवाल पे चलो। ये बताओ क्या होगा, बोलो क्या होगा। बोला गया है कि which of the following is true about an P type semiconductor. जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, पी टाइप के अंदर क्या होता है, जल्दी मुझे बताओ। पी टाइप सेमीकंडक्टर, पी के अंदर हमारी कंसंट्रेशन ज्यादा होती है नहीं होती है, जल्दी बताओ फटाफट से। P type semiconductor, P type semiconductor बताओ, पी टाइप एन टाइप, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। यस यस यस, थोड़ा जल्दी चल रहे हैं धुआं धुआं करने के लिए, जल्दी बताइए। बोलो सर जी बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है, खत्म। क्या है? Concentration of electron is less than the, ठीक है। Which of the following is reason about diffusion current. Diffusion का रीजन क्या होता है? डिफ्यूजन का रीजन क्या होता है, जल्दी बताओ। देखो सर डिफ्यूजन का रीजन क्या होता है, एक तो होता है हमारा डिफ्यूज कौन होते हैं, बोला सर पी टू एन होते हैं। कौन होते हैं? हमारे यहां से होल्स होते हैं इलेक्ट्रॉन्स में, और जो हमारे डिफ्यूजन इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, डिफ्यूज इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, एन टू पी, और इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, एन से पी की तरफ आते हैं। तो क्या क्या रीजन हो सकता है? फोर्थ का आंसर दे दो, क्या हो सकता है? बोला सर फोर्थ का आंसर दो, क्या हो सकता है? बोला सर डिफ्यूजन करंट की बात है, डिफ्यूजन। अब देखो डिफ्यूजन करंट क्या दे रखा था इसके अंदर, बोला गया था ना, देखो ये रहा, during the formation PS due to the concentration of, देखो होल्स। अब देखो यहां पे क्या होता है, करंट किसकी वजह से आता है, बोला this motion of the charge carriers gives the rise to diffusion current across the voltage. Voltage के अक्रॉस की बात की गई है। जल्दी से आंसर दे दीजिए, क्या होगा, बोलो क्या होगा, बोलो क्या होगा, बोलो बोलो क्या होगा, बोलो क्या हो जाएगा? बोला सर जी सी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गजब, कातिलाना कातिलाना। और लास्ट बता दो क्या होता है, what are the processes that occurs during the formation of PN junction. कौन कौन सी प्रोसेसेस आती हैं जो पीएन जंक्शन का हम लोग फॉर्मेशन करते हैं उस टाइम पे, जल्दी मुझे बताओ। बोलो सर देखो एक होता है ड्रिफ्ट और एक होता है डिफ्यूजन, दोनों प्रोसेसेस आती हैं, ड्रिफ्ट और डिफ्यूजन दोनों होता है। बोलो होता है नहीं होता है, जल्दी बताइए। ड्रिफ्ट और डिफ्यूजन क्या होता है, दोनों की दोनों आप लोगों को यहां पे देखने को मिलता है।
सर फिफ्थ का सी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, कातिल कातिल कातिल, एकदम कातिल। सर पीएन जंक्शन, अरे समझा दूंगा बिटुआ, टेंशन क्यों ले रहा है मेरे भाई, पीएन जंक्शन डायोड भी समझा दूंगा, don't worry don't worry don't worry don't worry, tension नहीं, टेंशन नक्को लेने का मेरे भाई, टेंशन नक्को लेने का। चल मेरे भाई नेक्स्ट सवाल, अब आ गया है इलेक्ट्रॉन ड्रिफ्ट, इलेक्ट्रॉन्स ड्रिफ्ट। अब ये देखो इलेक्ट्रॉन्स ड्रिफ्ट आप लोगों को दे दिया गया है, और जब ड्रिफ्ट देखते हो ना तो दिमाग में आ जाना चाहिए ड्रिफ्ट वेलोसिटी, बात खत्म, ड्रिफ्ट वेलोसिटी आ जानी चाहिए। बोला गया है कि सर ड्रिफ्ट, इलेक्ट्रॉन्स ड्रिफ्ट का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स का ड्रिफ्ट करना। वीडी, वीडी क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स का ही तो होता है ना बेटा, जब हम लोग ड्रिफ्ट कराते हैं, वीडी क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स के लिए तो होता है, जिसको आप लोग ड्रिफ्ट बोलते हैं। सर बताइए कि मोस्ट लाइकली क्या है, सर मोस्ट लाइकली कहां से आते हैं बेटा, जो जो चैप्टर्स मैंने बताए हैं ना, जहां जहां मैंने ये चैप्टर्स बताए हैं ना भाई, उन सारों से आप लोगों के देखने को मिलता है। और देखो मेरे भाई ऊपर की तरफ आप लोगों को जो मेरा नेक्स्ट सेशन है उसका लिंक भी दे दिया गया है टीम ने, तो तुम लोग जाके उस सेशन को जाके कर लीजिए और जाके चेक कर लीजिए, ठीक है। टीम ने लिंक भी दे दिया है, सेशन का लिंक भी आप लोगों को दे दिया है टीम ने, तो आप लोग इजीली क्या कर सकते हो, जाके देख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है बेटा। बहुत तेजी से चलते हैं तो मैं नहीं देख पाता। चलिए सवाल को पढ़ लिया है, बोला सर ड्रिफ्ट के बात है तो चलिए ड्रिफ्ट पे आते हैं। बोला सर देखो ड्रिफ्ट क्या होता है, बोला सर जी देखो जब हम लोग, ये पता क्या होता है, पहले सर ये नालायक होता है, जब ये नालायक होता है कंडक्टर, हमने क्या किया है इसको सर बांध दिया, किससे, बोला सर बैटरी से। बैटरी से जैसे ही बांधोगे तो यहां पे प्लस आ जाएगा और ये क्या आ जाएगा माइनस। फिर क्या है सर, इसको देख के ये इसकी तरफ आ जाएगा, इसको देख के क्या होगा, इसकी तरफ आ जाएगा। जैसे सर दो बजे वाली क्लास ले लेने में भेज देना, जल्दी बताओ जल्दी बताओ सर प्लीज रेक्टिफायर। उत्कर्ष बेटा रेक्टिफायर मैंने कल एक्सप्लेन कर दिया था, एक बार और कर दूंगा, ठीक है, कोई बात नहीं, अरे कोई बात नहीं, मोस्ट एक्सपेक्टेड। सर अगर ऑप्टिक्स ज्यादा नहीं पढ़ा तो एग्जाम पी क्या आ, असर पड़ेगा? बेटा ऑप्टिक्स ज्यादा नहीं पढ़ा तो तुम्हारे एग्जाम में पांच से सात नंबर के क्वेश्चन छूट जाएंगे, ठीक है। चलिए भारत माता की जय, बहुत बढ़िया, जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताइए, बहुत बढ़िया रिद्धि, बहुत अच्छा बात है, चला जाना बेटा रिद्धि, चले जाना, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। दो बजे मैं आप लोगों से मिलूंगा, दो बजे मैं आप लोगों से कराऊंगा। चलिए जल्दी से बता दीजिए, ये ड्रिफ्ट हो गया है। अब चलते हैं आगे, आगे चलते हैं और आगे देखिए पहला पहला सवाल बोला गया कि when a potential difference V is applied across a conductor at a temperature T, the drift velocity of the electrons is proportional to, किसके प्रोपोर्शनल होती है जल्दी से मुझे बताओ। अगर आप लोग पोटेंशियल को लगा देते हो तो किसके प्रोपोर्शनल होती है ड्रिफ्ट वेलोसिटी, किसके प्रोपोर्शनल होती है जल्दी बताइए। ड्रिफ्ट वेलोसिटी किसके प्रोपोर्शनल होती है जल्दी से मुझे बताइए। और बोला गया है कि steady current flowing through the, जल्दी बताओ। इससे पहले ना एक काम करो, इस वाले केस को छोड़ के ना तुम लोग पहले ये वाला करो, ये वाला करो, स्नेल्स लॉ का करो, टीआईआर का, उसको छोड़ो थोड़ी देर के लिए, ठीक है बेटा। रे ऑप्टिक्स नहीं आती है तो एक बार जाके मेरी क्लास देख लेना, मैंने कल बहुत डिटेल में रे ऑप्टिक्स कराया है, बहुत डिटेल में जाके चेक कर लेना, एक बार पढ़ लेना, ठीक है।
शाम को होगी डेरिवेशन क्लास, पहले दो बजे मैं आप लोगों को जो दो, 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 दो नंबर के और तीन नंबर के जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको मैं कराने वाला हूं, ठीक है। जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, उसको रहने दीजिए, पहले इसका बताइए। सर धुआं धुआं कर दिए, बहुत बढ़िया, जल्दी आंसर दो क्या होगा, जल्दी आंसर दीजिए क्या होगा, ठीक है, जल्दी आंसर दे दीजिए क्या होगा, बोलो। चले पढ़ लिया है। ये क्या है, स्नेल्स लॉ है। स्नेल्स लॉ क्या कहता है, बोलो सर स्नेल्स लॉ हमें बताता है रिफ्लेक्शन के बारे में। क्या बताता है, रिफ्रैक्शन के बारे में, रिफ्रैक्शन, बस बात खत्म। रिफ्रैक्शन है तो चलिए चलते हैं। बोलो अब देखो क्या बोला गया है, पढ़ो इसको और बताओ। बोला सर स्नेल्स लॉ बेसिकली होता क्या है, बोला सर स्नेल्स लॉ की जब बात की जाती है ना तो स्नेल्स लॉ होता है sine I by sine R is equal to क्या होता है, बोला sir mu two by mu one. चलो करो और बताओ क्या आंसर होगा, जल्दी बताओ क्या होगा, जल्दी बताओ, जल्दी बता दो क्या आंसर है। अरे क्वेश्चन पे आ गए ना हम लोग, क्वेश्चन पे आ गए, क्वेश्चन पे आ गए, बताओ क्या होगा। The phenomena by which an under water hemispherical field of view is compressed into a conical field is known as, क्या कहलाता है, जल्दी बताओ भाई साहब, तगड़ा तगड़ा लेवल का पूछ लिया ये तो। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ क्या होगा, जल्दी बताओ। देखो यही तो गड़बड़ कर दी ना तुम लोगों ने। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत लोग आने लगे, आने लगे, क्योंकि देखो ये स्नेल्स विंडो दिया गया है, ना कि स्नेल्स लॉ। स्नेल्स विंडो दी गई है और स्नेल्स विंडो में क्या बोला गया है देखो पढ़ो क्या लिखा हुआ है। टोटल ये दिया, दिया हुआ है when the light is propagating, इतना दे रखा है सब कुछ, ठीक है। चलिए तो क्या आ जाएगा, बोलो सर सेकंड आ जाएगा स्नेल्स विंडो। क्या आ जाएगा, स्नेल्स विंडो, याद रखना। हाँ बेटा, हाँ बेटा, हाँ बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट बताओ, in Snell's window the angular diameter is, जल्दी बताओ एंगुलर डायमीटर कितना होता है स्नेल्स विंडो के अंदर, जल्दी बताओ। ये देखो पढ़ो, अरे यार यहां पढ़ लो, देखो ये रहा, सारी चीजें लिखी हुई हैं, देखो ये रहा स्नेल्स विंडो को देखो क्या लिखा हुआ है, पढ़ो यहां पे देखो। A similar effect can be observed by the opening one eye while the swimming just below the water surface. If the water is calm, the surface outside the critical angle, है ना, measure from the critical appearance mirror like reflecting object below. The region above the water cannot be seen exactly overhead where the hemis, क्या है देखो ये देखो पढ़ो, where the hemispherical field of view is compressed into a conical field known as Snell's window. अब तुम यहां पढ़ लो, यहां दे रखा है उन्होंने, ठीक है, यहां पे क्लियर कट उन्होंने मेंशन कर रखा है, देखो ये लिखा है क्लियर कट मेंशन लिख रखा है और बोला है whose angular diameter is twice the critical angle. Angular diameter क्या होता है, ट्वाइस द क्रिटिकल एंगल। बोलो ठीक है नहीं है, बोलो ठीक है नहीं है, जल्दी बताओ, बोल दो जल्दी, जल्दी से आंसर दे दो, बोलो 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 बोलो। अब यहाँ पे देखो तुम लोगों को अगर याद हो तो यहाँ पे बोला है ना ट्वाइस द क्रिटिकल एंगल है। अगर ट्वाइस द क्रिटिकल एंगल है तो आप लोगों से क्या पूछा है, स्पीड ऑफ लाइट पूछी है, स्पीड ऑफ लाइट पूछी गई है और क्रिटिकल एंगल इतना दे रखा है, तो जल्दी बताओ क्या है बेटा। ये समझ में इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि नई चीज है, बिल्कुल नई है। जल्दी बताओ क्या होगा, वन और टू भी, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ इसका क्या होगा। बोला सर देखो क्रिटिकल एंगल क्या है मेरा, ट्वाइस है, और हमारी स्पीड क्या होती है, बोला sir v is equal to c by u होता है, c बाई यू होती है, ठीक है। अगर c बाई यू होती है तो u को आप लोग क्या लिखते हो, बोला सर u को लिखते हो वन अपॉन साइन सी, बोलो लिखते हो नहीं होते, साइन सी लिखते हो, बोला सर राइट है। और साइन सी लिखते हो तो v is equal to क्या आ जाएगा, बोला सर c इंटू में साइन सी हो जाएगा, और c इक्वल टू आ जाएगा c इंटू में क्या हो जाएगा साइन थर्टी डिग्री, यानी कि वन अपॉन टू। और c की वैल्यू कितनी होती है, बोला सर c की वैल्यू कितनी हो जाती है, बोला सर वन अपॉन टू इंटू में three into ten to power eight, तो कितना आ जाएगा, बोला सर इससे कैंसिल आउट करो वन पॉइंट फाइव आ गया, तो one point five into ten to power eight metre per second, यह आ जाएगा आपका सी, ठीक है। सी आप लोगों का आ गया है, सी आप लोगों का आ गया है, ठीक है, सी आपका आ गया। बेटा कभी-कभी ऐसा सवाल भी दे दिया जाता है जो, ठीक है, देखो कभी-कभी एक ऐसा भी सवाल दे दिया जाता है जिसके अंदर आप लोगों का सारे जो जवाब होते हैं उसी के अंदर छुपे हुए होते हैं, तो इसलिए तुम्हें उसके बारे में पता होना चाहिए। क्या हो जाएगा, 1.5 हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट सवाल पे आ जाओ, इस सवाल को कर लो, इस सवाल को कर लो, जल्दी बताओ क्या होगा। बोलो सर ये सवाल बहुत खतरनाक है, जिसने इसको कर लिया ना, पिछली बार भी ऐसा पूछा गया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ यार। देखो न्यूमेरिकल मैक्सिमम से मैक्सिमम 15 से 20 नंबर का आएगा, बाकी आपका थ्योरी आएंगी, मैक्सिमम है 15 से 20 नंबर। जल्दी बताओ क्या होगा, जल्दी बताओ क्या आंसर है, जल्दी बता दो क्या आंसर है, जल्दी बताओ। फोर्थ है, जल्दी देखो। अब तुम्हें यहां से देखना है, देखो बोला सर यहां से ये इंसिडेंट कराइए। याद रखिएगा जब भी कोई भी सरफेस है परपेंडिकुलर जाती है तो ये क्या करती है, यहां पे सीधी जाके टकरा जाती है। अगर सीधी जाके टकराएगी तो ये कितना एंगल बन जाता है, 90, 90 45, तो ये कितना होगा सर जी 45। अगर ये 45 है तो मुझे एक नॉर्मल ड्रॉ करना पड़ेगा, मैंने ये नॉर्मल ड्रॉ कर लिया जो क्या होता है सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। अगर ये 45 है तो ये 45 ले रही है तो ये क्या करेगी सर जी 45 पे आएगी, और 45 आएगी तो ये क्या करेगी यहां से टकरा के इधर आ जाएगी, और यहां से क्या करेगी सर जी सीधी निकल जाएगी। अब मुझसे पूछा गया है देखो, as shown in the figure the ray PQ is enter through the side AB, normally and incident on the AC with angle, angle कितना दे रखा है 45 डिग्री, प्रिज्म एंगल दे रखा है आपको 45 डिग्री, AC, ठीक है, आपको एंगल दे रखा है 45 डिग्री, ठीक है। अब मुझे एक चीज बताओ, अब आगे बोला गया है it will be totally reflected along the QR, QR है ना, then the refractive index of the prism is, refractive index prism का क्या होगा बताओ, क्या होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स प्रिज्म का, बोलो क्या होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, क्या होगा प्रिज्म का, बोलो कितने लोगों को याद है ये, बोलो कितने लोगों को याद है, बोलो कितने लोगों को याद है, कितना आ गया है? बोला सर ए होगा या बी होगा, बस ए और बी में से ही है, कौन सा होगा ये मुझे बताओ, ए होगा या बी होगा, कौन सा होगा बोलो, ए होगा या बी होगा, जल्दी से मुझे आंसर दे दीजिए, जल्दी मुझे बताइए, बोलो। हमने देख लिया है कितना हो गया है, ये सी हो गया है, ये बी हो गया है, ये बी हो गया है, जल्दी बताओ क्या होगा, सी, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, बताओ क्या आएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, A is the right answer, A होगा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ए एकदम करेक्ट है। कितना आ जाएगा, एकदम करेक्ट है। बोला सर कैसे, ऐसा क्यों बोला सर आपने? तो देखिए बेटा, हमारा अगर म्यू निकालना चाहते हो तो आप लोगों को दो चीजों पे फोकस करना पड़ता है। बोला सर क्या? देखो म्यू इज इक्वल टू क्या होता है कि अगर म्यू की बात कर रहे हो तो म्यू क्या होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, और इसका अगर मैं बात करूं यहां पे तो आप लोगों का एंगल कितना है, 45 डिग्री है। 45 डिग्री पे कितना होता है, अंडर रूट टू होता है। कितना होता है, one upon under root two होता है। और जब देखो याद रखना, अगर म्यू की बात की जाती है ना तो म्यू बराबर क्या हो जाता है, वन अपॉन, और साइन कितना, बोलो कितने एंगल पे जा रहा है, साइन are मैं इसको कर देता हूं, एक रिलेशन हमारी होती है जिस केस को आप लोगों को याद रखना होता है। तो ठीक है, यहां से क्या आ जाता है, ये आ जाता है one upon one upon one upon one under root two हो जाता है, जिसकी वजह से ये सॉल्व करते हो तो अंडर रूट टू आप लोगों का यहां देखने को मिल जाता है। ठीक है, चलिए ये सवाल बता दीजिए। बोला गया कि the necessary condition for the TIR, TIR क्या होती है नेसेसरी कंडीशन टीआईआर, ठीक है सर बी को तो हो नहीं सकता, सी का वैल्यू ही ज्यादा है। वाह, ये देखो ट्रिक, ये देखो ट्रिक सर, यस बेटा बिल्कुल बिल्कुल बोलो, यस बेटा बिल्कुल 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 सर आपकी बेटा इनफ है, इनफ है, इनफ है, जल्दी बताओ फटाफट से, जल्दी आंसर दे दो यार, जल्दी आंसर दे दो भाई साहब, क्या चक्कर है तुम्हारा? हाँ भाई क्या चक्कर है, क्या चक्कर है, क्या चाहते हो तुम लोग यार? देखो जल्दी से फटाफट से 1000 लाइक करा दो अब जल्दी से। क्या आंसर हो गया? बोला सर देखो हमें कुछ नहीं पता, हमें स्टेटमेंट नहीं पढ़ते, हमें सिर्फ इतना पता है टीआईआर क्या कहता है। बोला सर हमारा डेंसर से तो कहां जाना चाहिए, पहली बात तो डेंसर से रेयरर जाना चाहिए, ठीक है, डेंसर से रेयरर, डेंसर से रेयरर की तरफ जाए और बाकी घूम के वापस आ जाए। सेकंड हमारा म्यू इज इक्वल टू क्या होना चाहिए, वन अपॉन साइन सी होना चाहिए, और क्या होना चाहिए, बोला sir critical angle should be greater than C होना चाहिए। इन तीन कंडीशंस को फॉलो कर रहा है तो then okay. बोला गया the angle, the angle of incident in the denser medium must be smaller than, जल्दी बताओ, बताओ भाई जल्दी से मेरे को एक बार बताओ क्या होगा। देखो जल्दी से मुझे दे दो, डेंसर टू रेयरर, ठीक है। अब इसके बाद में आपका क्या है, देखो इसके बाद में अब असर्शन रीजन स्टार्ट हो जाएंगे, फिर असर्शन रीजन स्टार्ट हो जाएंगे, धुआंधार तरीके से करेंगे असर्शन रीजन। देखो क्या लिखा हुआ है, देखो the angle of incident in denser medium must be smaller than the critical angle. भाई देखो अगर ये स्मॉलर देन होगा ना तो टीआईआर पॉसिबल ही नहीं है। Angle of critical denser must be greater than the critical angle of the two medium, two medium से ग्रेटर देन होना चाहिए, ठीक है। क्या होना चाहिए, टू मीडियम से ग्रेटर देन होना चाहिए। जल्दी बताइए, बोलो बोलो बोल दो, बोल दो जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी बोलो, जल्दी बताओ, बोलो। और क्या है, क्या है? टू मीडियम, देखो क्या बोला गया है, मीडियम, देखो क्या है, angle of, uh, refraction, angle of refraction थोड़ी है ना यार, एंगल ऑफ इंसिडेंट होता है ना। क्या आ जाएगा? सी, सी करेक्ट है, बहुत बढ़िया, सी करेक्ट है, बहुत बढ़िया, सी करेक्ट है बेटा। बाकी है ना उसको तुम लोग कर लेना, तुम लोग कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, उसको तुम लोग ट्राई कर लेना। ऑप्टिकल बचा हुआ ना, कर लेना, चलो चलो कर लेंगे, अभी कर लेंगे लास्ट में। अब हम लोग थोड़ा सा असर्शन रीजन भी कर लेते हैं, जिससे तुम लोगों को थोड़ा लगे कि हाँ यार गजेंद्र सर ने सारी चीजें, नहीं तुम लोग सोच रहे हो कि सर आज केस ही केस होगा क्या। जल्दी बताइए क्या आंसर आएगा इसका। देखो ऊपर दिया गया है इनमें, बताओ क्या आएगा, जल्दी बताओ, जल्दी सेशन को शेयर कर दो। कल का होमवर्क नहीं चेक किया बेटा, होमवर्क का आंसर मैंने लास्ट में करा दिया था, जल्दी बताओ। चलिए आप पढ़ते हैं इनको, असर्शन रीजन देखते हैं। देखो आप असर्शन रीजन में क्या चीज होती है, बोले सर या तो असर्शन रीजन हमारे दोनों सही होंगे और reason is the correct explanation होगा असर्शन का, तो ए लिखेंगे। If the both assertion and reason are correct but reason is not wrong, wrong तो आएगा। <clears throat> चलिए स्टार्ट करते हैं। बोला गया है असर्शन बोला गया है इसके लिए और रीजन बोला गया है, पढ़ो। व्हेन क्या आएगा पहले का, जल्दी बताओ। बोला गया है when we produce charge Q1 on a body by the rubbing it against another body which get a charge Q2, the process then Q1 plus Q2 is equal to 0। ठीक है, सेकंड बोला गया है इसका रीजन, रीजन बोला गया है कि charge on isolated system remain constant. क्या आएगा, क्या आएगा, क्या आएगा, बोलो क्या आएगा, जल्दी बताओ, बताओ। देखो आप लोगों को पता होना चाहिए कि सर जब भी हम लोग किसी बॉडी को रबिंग करते हैं तो सर चार्ज हमारा नाइदर भी क्रिएटेड, नाइदर भी क्रिएटेड, क्रिएटेड और नॉट, नॉट डिस्ट्रॉयड। बोलो ठीक है, नॉट डिस्ट्रॉयड, बोलो राइट है गुरुदेव। अगर ऐसी कंडीशन है नाइदर भी क्रिएटेड और नॉट भी डिस्ट्रॉयड, नॉट भी डिस्ट्रॉयड, ठीक है, बोलो सर करेक्ट है, बोलो सर ये तो है। तो इसका मतलब क्या है कि सिस्टम पे कांस्टेंट तो रहने वाला है, यानी कि सर ये तो सही है।
स्टेटमेंट रीजन तो सही है, बोला सर राइट है, सही है। अब इसके अंदर बात ये बोली गई है कि सर अगर दोनों का सम कर दोगे तो जीरो होना चाहिए, बिल्कुल करेक्ट है। और इसका ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि सर इसका वजह का रीजन जो है इसका बिल्कुल करेक्ट है कि यार हमारा जो पूरा का पूरा चार्ज है वो क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, ना वो क्रिएट किया जा सकता है ना डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, इसलिए जितना गया है उतने को अगर वापस ले लूं तो इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, जीरो। बोलो ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, बहुत बढ़िया। क्या हो जाता है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, बहुत बढ़िया। तो यार इसके लिए क्या आ जाएगा, बोलो सर इसके लिए ऑप्शन आ जाएगा ए। नेक्स्ट पे आओ, बोला गया कि electric field lines of force cross each other, भाई क्या ये क्रॉस करती हैं एक दूसरे को, बोला सर नहीं करती हैं, तो ये तो हमारा गलत है। और असर्शन किसमें गलत है, बोला sir assertion and both reason are incorrect, assertion correct, yellow कौन सा ऑप्शन आ गया है इसका, तो डी आ जाएगा। बोला सर इसी से आ जाएगा ना, बोला cross each other, each other cross थोड़ी करती है, कभी कभी भी एक दूसरे को नहीं करती है क्रॉस, कभी भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करती है, तो इसलिए इसका क्या आ जाएगा डी। आगे बोला गया है कि ऑन, यह असर्शन है, रीजन है, बोला गया कि on going away from a small electric dipole electric field decreases. क्या बोला, on going from a small electric dipole electric field decreases, okay. आगे बोला कि electric field line is inversely proportional to the square of the distance from an dipole. है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कैसे, जल्दी बताओ क्या होगा इसका, क्या होगा सर, ऑप्शन डी देखो, अरे देख लिया ना, if both the assertion and reason are incorrect. भाई एक चीज मुझे बताओ, अब मुझे बताओ, यहां पे तेरा असर्शन करेक्ट है, यहां पे असर्शन करेक्ट है, यहां पे असर्शन करेक्ट है, तो भाई लेकिन मेरा तो यही है ना कि मुझे तो ये पता लग गया कि मेरा असर्शन रॉन्ग है, तो मुझे दूसरे की पढ़ने की जरूरत ही क्या है, मुझे क्यों पढ़ना है दूसरा, मुझे दूसरा क्यों पढ़ना है, मुझे तो नहीं पढ़ना दूसरा, मुझे तो दूसरा नहीं पढ़ना, ठीक है। तो देखो थर्ड वाले में क्या बोला गया है, on going from the electric, और electric field is inversely proportional to the square of the distance of an dipole. अब एक चीज मुझे बताओ, एक चीज मुझे बताओ, हमारे बताना एक बार, रीजन की बात है ना, हाँ, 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 हाँ। देखो इसके अंदर क्या बोला गया है, इलेक्ट्रिक फील्ड इज इनवर्सली, यार electric field is inversely proportional होता है आर स्क्वायर के, और आर स्क्वायर क्या होता है, बोला सर दो चार्जेस के बीच की डिस्टेंस होती है, ना कि ये डाइपोल के बीच की डिस्टेंस होती है। डाइपोल की डिस्टेंस थोड़ी बोल सकता है ना इसको, क्या इसको तो डाइपोल की डिस्टेंस बोल सकता है, क्या तुम इसको डाइपोल की डिस्टेंस बोल सकते हो, क्या तुम इसको square of the distance from an electric dipole, distance square distance हो है क्या भाई, ये चार्जेस बोल सकते हो, जल्दी बताओ, रीजन फॉल्स है ना, बहुत बढ़िया, तो क्या आ जाएगा, C is the right answer. Next बोलो कि बोला है कि the electric flux of the, देखो क्या बोला गया है, असर्शन है और ये रीजन है, बोला गया है the electric flux of the electric field इतना होता है, is zero, is zero, the electric field is zero everywhere on the surface. ये क्या है भाई, असर्शन ऐसा कैसे क्या हो सकता है, ऐसा क्या है, ऐसा हो सकता है क्या, बताओ जल्दी क्या होगा।
बोला सर ये क्या हो सकता है, ये कौन सा क्या कहना है भाई, जीरो कैसे हो सकता है? बोला फ्लक्स जीरो कैसे हो सकता है यार, जब तक या तो हमें स्पेसिफाई नहीं किया जाए। और charge inside the surface is zero, मतलब सर ये इंफॉर्मेशन इनकम्प्लीट है, इंफॉर्मेशन इनकम्प्लीट है तो डी ऑप्शन आएगा। क्यों आएगा? उसके पीछे का रीजन यह है कि यार ना तो तुझे यहां बोला गया कि तू स्फीयर की बात कर रहा है, ठीक है, बताओ, ना तो यहां बोला गया स्फीयर की बात है, कुछ भी नहीं है, तो कैसे तुम इसको वो कर सकते हो? बोलो सही बात है गलत बात है? बोला सर जी राइट है, बोलो राइट है, बोलो राइट है या नहीं, जल्दी बताओ। सरफेस पे थोड़ी होती है, जल्दी बताओ, डी आएगा या नहीं आएगा, डी आएगा या नहीं आएगा, जल्दी बताओ, बोलो मेरे भाई डी आएगा या नहीं आएगा? अरे बोल दो, बोलो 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 यार बोलो। थ्री का बी, थ्री का बी, बेटा बी नहीं आएगा, थ्री का सी आएगा, बी नहीं हो सकता। लास्ट बताओ, ये वाला बताओ, ये वाला लास्ट बताओ कि if if a point charge be rotated in the circle, एक पॉइंट चार्ज को आप लोग रोटेट कर रहे हो सर्कल के around, work will be zero, work will be zero, और work done is equals to the dot product of the force and distance, work done is the dot product of force and distance. क्या सही है बताओ? पांचवे का सही है? बोलो क्या पांचवे का सही है? बोलो। बोला है कि if a point charge be rotated in the circle around a charge the work done. अरे भाई साहब पांचवे में पता क्या बोला गया है? बोला गया है कि सर आपका पॉइंट पे एक चार्ज है, यहां से हमने क्या किया है, एक चार्ज को घुमा रहे हैं सर्कल में, चार्ज को घुमा रहे हैं सर्कल में। बोले सर चार्ज को अगर घुमाओगे सर्कल में तो आप लोग बोलोगे ये आर है, ये वी हो जाएगा, और अगर ये वी हो जाएगा तो सर ये क्या हो जाएगी, इक्विपोटेंशियल सरफेस हो जाएगी, क्योंकि डिस्टेंस सेम है, तो इक्विपोटेंशियल सरफेस पे तुम घुमाओगे तो वर्क डन क्या होता है, जीरो। बोले सर असर्शन तो सही है, असर्शन राइट है मेरा, असर्शन क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड बोला work done is the equals to the dot product of, बोला सर बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि वर्क हमारा क्या होता है, वर्क हमारा स्केलर होता है, क्या होता है? बोला सर वर्क क्या होता है, वर्क को हम लोग लिखते हैं, क्या लिखते हैं? बोला sir F D X cos theta, cos theta हम लोग लिखते हैं, तो कॉस थीटा क्या होता है, वर्क डन हमारा क्या होता है, डॉट प्रोडक्ट होता है फोर्स और डिस्टेंस का। बोला सर राइट है, अगर ये राइट है तो कौन सा आंसर आ जाएगा, जल्दी बताओ, जल्दी से जल्दी बताइए कौन सा आएगा, सी आएगा, जल्दी बताओ, बोलो। ये इनसाइड वर्क जीरो, गलत गलत गलत, दोनों स्टेटमेंट सही है, दोनों स्टेटमेंट सही है, सी तो नहीं होगा, दोनों स्टेटमेंट सही है, दोनों स्टेटमेंट सही है और दोनों स्टेटमेंट सही है और एक्सप्लेनेशन भी बिल्कुल करेक्ट है। बोलो सर बिल्कुल करेक्ट है, तो क्या आंसर आएगा, A is the right answer. इसका क्या हो जाएगा, ए आपका आएगा, दोनों का बिल्कुल करेक्ट है, दोनों करेक्ट है यार, कैसे कर रहे हो सर? सर थ्री का डी होगा, थ्री का डी क्यों होगा भाई, थ्री का डी, भाई ये तो सही है ना। अरे क्या बोल रहा है, on going away from a small electric dipole electric field decreases. अरे मेरे भाई, अरे मेरे भाई सुनो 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 सुनो, माइनस क्यू है, प्लस क्यू है, माइनस क्यू है, प्लस क्यू है, थोड़ा सोचना, माइनस क्यू है, प्लस क्यू, अब सोचना। बोलो सर ये क्या है, मेरा डाइपोल है, ठीक है। अब इसने क्या बोला है, बोला है ना द, देखो क्या बोला है तीसरे में, on going away from small electric dipole, इससे दूर टाइम पे इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीज करता है। बोला देखो आपको पता होना चाहिए इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है। बोला sir E is equal to होता है क्यू अपॉन में, देखो एफ इज इक्वल टू क्या होता है, क्यू ई, ठीक है। तो यहां पे एफ अपॉन में क्या हो जाएगा, क्यू, एफ अपॉन में क्या हो जाएगा, क्यू आप लोगों का हो जाता है। अब मेरे को एक चीज बताओ, जब हम लोग बात कर रहे हैं फोर्स की, तो आप लोग इलेक्ट्रिक फील्ड को कैसे देखोगे? बोला सर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड दूर जाएगा तो फोर्स कम होगा या नहीं होगा? बोला सर बिल्कुल होगा कम। और इलेक्ट्रिक फोर्स अगर मेरा कम होगा, अगर मेरा फोर्स कम होगा तो ऑब्वियसली बात है कि सर इलेक्ट्रिक फील्ड भी डिक्रीज करेगा, क्योंकि डाइपोल की बात कर रहे हैं। बोलो राइट है, बिल्कुल करेक्ट है, सही तो है यार, पांचवे का ये बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट बताओ, ये वाला, ये वाला बताओ, ये बताओ, जल्दी बताओ। ये देखो इसके अंदर मैं इसको थोड़ा सा लिख देता हूं इस तरीके से, देखो ये थोड़ा सा पता ये मिला हुआ लग रहा है, ये असर्शन है और ये रीजन है। जल्दी बताओ। अरे यार एक चीज मुझे बताओ, बहुत बढ़िया, जल्दी बताओ सर क्या है। अरे भाइयों यही होता है, देखो यही होता है। अरे मेरे भाइयों, अरे मेरे भाइयों, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस में क्या डिफरेंस होता है पहले तो ये बता। डिस्प्लेसमेंट और डिस्प्लेसमेंट में, डिस्टेंस में क्या फर्क होता है पहले बता मेरे को, बता एक चीज, सोच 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 तेरा। देख भाई ये क्या होता है, बोले सर अगर मैं बात करता हूं, अगर मैं यहां से यहां पे जा रहा हूं ए पर, तो यही मेरी डिस्टेंस है और यही मेरा क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट है। तो तुम अबे ढक्कन हो, ये दोनों डिस्टेंस ही तो होती है, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस दोनों एक ही चीज तो होती है, ठीक है, ये दोनों एक ही चीज होती है मेरे भाई, दोनों एक ही चीज होती है, तो ऐसा गलत वलत मत पढ़ लिया करो। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस ही तो होती है, तो भाई डिस्प्लेसमेंट को क्या लिखते हो तुम, डिस्प्लेसमेंट क्या होती है? अरे भाई शॉर्टेस्ट डिस्टेंस ही तो होती है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। अगर ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है मेरे भाई, तो फिर तुम क्यों लिख रहे हो ये चीज, क्यों गलत लिख रहे हो? फिर डिस्टेंस ही तो हुआ, ये गलत है बेटा, डिस्टेंस क्या बोल रहा है, देखो रुको क्या बोल रहा है, पांचवे का सर बी होगा, इक्विपोटेंशियल सरफेस पे जीरो होने का रीजन फोर्स है, डिस्प्लेस कैसे हुआ?
कहां पे फोर्स बोल रहा है यार तुम, रुको देखो देखो रुको रुको क्या बोला गया, देखो कहां है ये रहा, देखो क्या बोला गया फिफ्थ में, if a point charge be rotated in the circular around a circle the work done is zero, work done is equals to the dot. अरे रीजन नहीं दिया है इसने, बोला है वर्क डन जो तुम्हारा होता है ना वो किसके बराबर होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट के बराबर होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट के बराबर होता है। ठीक है, समझ में आया, समझ में आया? बी का फाइव, बी का फाइव, देखो एक बार क्या बोल रहे हैं, if a point charge be rotated in the circular, ये तो सही है, देखो तुम्हारा असर्शन तो सही है, असर्शन सही है, ठीक है, बताओ असर्शन तो सही है, right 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 right, B होगा यार, बी होगा, बी, बी है, बी, बी होगा, असर्शन सही है। और रीजन थोड़ा सा ये है कि हम लोगों को फोर्स करे, yes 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 yes, बिल्कुल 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 ठीक है। क्वेश्चन चार का ये होगा, अरे क्वेश्चन चार का ये नहीं होगा, गलत है। क्या बोला है कि the electric flux of the electric field, electric field zero away any everywhere on the surface. Electric field तेरा जीरो कब होता है रे भाई? एवरीवेयर। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है सरफेस के ऊपर? के क्यू बाई आर स्क्वायर होता है। तो कहां तेरा ये जीरो हो जाएगा रे, कहां जीरो हो जाएगा? इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करेगा तो कैसे जीरो हो सकता है एवरीवेयर सरफेस के ऊपर? कहां जीरो होता है? नहीं होता जीरो। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है तेरा? E is equal to K Q by R square होता है। तो सरफेस अगर लेता है, मान ले ये सरफेस इसकी रेडियस होगी कहीं ना कहीं, तो रोटेशन अगर इसको करा रहा है तो सरफेस में कितना हो जाएगा? E is equal to K Q by R square होता है। तो तुम कैसे कह रहे हो कि ये जीरो होगा? कैसे कह रहे हो जीरो होगा? हाँ भाई कैसे होगा? ठीक है बोलो, समझ में आया? जल्दी बताइए बेटा। गॉस लॉ लगाएगा तो भी सरफेस पे जीरो नहीं होगा, हमेशा याद रखना, सरफेस पे अगर है तो जीरो नहीं होगा, क्योंकि देखो कोई भी चीज सरफेस पे होती है ना, सुन ले, अरे सुन ले भाई, चल तेरा फ्लक्स भी बता देता हूं। फ्लक्स इज इक्वल टू क्या होता है? Is equal to Q upon epsilon naught होता है। और कभी भी तेरी अगर सरफेस पे कोई चीज है ना, इधर है, तो ये कभी भी जीरो नहीं होगी। हाफ इसका इधर, एक चीज बता, इससे फील्ड लाइन से निकाल, इधर फील्ड लाइंस जाएगी, इधर फील्ड लाइंस जाएंगी, तो how you say that कि सर ये हमारा है, फील्ड लाइंस तो जा ही रही है, एंटर कर रही है। सर थक गए, थके नहीं है, ठीक है, चलिए नीचे चलते हैं, चलिए चलिए अरे टाइम यार तुम्हें समझा रहा हूं मैं, करने को तो मैं अपना कर लूंगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट पे आता है बताओ। अब देखो तुमसे बोला गया है कि when a charge body is brought nearly to uncharged body. अब तुम्हें क्या बोला है कि एक चार्ज बॉडी को तुम लोग लेके आ रहे हो किसके पास, अनचार्ज के पास, ठीक है, ओके, अनचार्ज है, uncharged conducting body equal and opposite charges induced on the near surface of the conducting body. बिल्कुल करेक्ट है सर, जब इसको आप लोग लेके जाओगे तो यहां पे क्या होगा, इस तरीके से बोलो तो सर बिल्कुल करेक्ट कह रहा है ये कि देखो charges is induced on the near layer surface of the conducting body. बोलो करेक्ट है या नहीं है, जल्दी बताओ करेक्ट है नहीं है, जल्दी बताओ, जल्दी बताइए करेक्ट है या नहीं है, बोलो करेक्ट है या नहीं है, बोलो करेक्ट है या नहीं है, बोलो जल्दी बताओ। बोला सर करेक्ट है। और net electric field inside the conductor is zero. Net electric field क्या होता है जल्दी बताओ, जल्दी आंसर दे दो, क्या आएगा, क्या आंसर आ रहा है इसका? सर इनको समझना, चलिए ठीक है जल्दी बताओ क्या है सर, फाइव सी, जल्दी बताइए क्या होगा। और देखो फोर चार्जेस क्यों, अब इसको भी देख लो, इसको भी समझ लो। फोर, देखो यहां पे नेट रीजन, रीजन दे देखो क्या है, four point charges Q one and Q two Q three are show in figure, ठीक है। The flux over the show Gaussian surface depend on the Q one और क्यू टू, बिल्कुल करेक्ट है भाई। गॉसियन सरफेस के अंदर है वो फ्लक्स किसके ऊपर डिपेंड करेगा, बोला सर इन दोनों चार्जेस के ऊपर डिपेंड करेगा, बिल्कुल करेक्ट है। तो ये कितना आ जाएगा, बोला sir Q one plus Q two divided by epsilon naught, बोला राइट है गुरुदेव, बोला ठीक राइट है, ये तो स्टेटमेंट राइट है, असर्शन भी राइट है, एकदम करेक्ट है असर्शन, एकदम असर्शन क्या है, राइट है, ठीक है। आगे बोला गया कि reason in the Coulomb's attraction two bodies are oppositely charge. Attraction force में देखो अब इसने बोला है Coulombic attraction two bodies are oppositely charge. बोले सर ये भी राइट है क्योंकि अपोजिट चार्ज होंगे तभी तो जाके हमारा क्या होता है, क्या होता है, अट्रैक्शन फोर्स लगेगा। बोला राइट है गुरुदेव, ये भी राइट है, लेकिन सर इसका इसके साथ कोई भी लिंक नहीं है, इसका इसके साथ कोई भी लिंक नहीं है। बोलो जल्दी बताओ, इसका इसके साथ कोई भी लिंक नहीं है। बोलो सर क्यों नहीं है, उसके पीछे का रीजन यह है कि तुम यहां पे बात कर रहे हो गॉसिया लॉ की और फ्लक्स की, और यहां पे तुम पहुंच गए हो चार्जेस की। तो भाई चार्जेस से हमें क्या लेना देना, हमें तो फ्लक्स पे बात कर रहे हैं ना, तो दोनों का लिंक नहीं है, इसलिए हमारा क्या होगा ए, अब वो सॉरी बी, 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 इसका हो जाएगा बी। ऊपर वाले पे आओ और बोला गया है कि अगर यहां पे net electric field inside the conductor is zero, क्या कंडक्टर के अंदर जीरो होता है? बोले सर कंडक्टर होता है तो ई इज इक्वल टू क्या होता है? बोला sir minus dV by D R होता है, और डीवी बाई डी आर अगर मेरा we constant है, वी अगर मेरा कांस्टेंट है तो उस केस के अंदर क्या होता है, ई इज इक्वल टू कितना हो जाता है जीरो, क्योंकि चेंज इन वोल्टेज हमारा कितना हो जाता है जीरो। सिक्स कौन सा है? अरे बता ही रहा हूं, बताओ क्या होगा, वोल्टेज हमारा क्या हो जाएगा जीरो। बोलो कौन सा आएगा, बोलो कौन सा आ रहा है, बोलो कौन सा सवाल आ रहा है, जल्दी मुझे बताइए। देखो ये असर्शन पता है क्या बोला है? असर्शन ने बोला है कि आप लोग जब कोई भी अनचार्ज बॉडी होती है, अनचार्ज का मतलब क्या होता है कि सर जो न्यूट्रल होती है, न्यूट्रल का मतलब होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन और हमारा जो ई और आई है दोनों के दोनों क्या होता है बराबर अमाउंट में होते हैं, यानी कि माइनस और प्लस दोनों बराबर अमाउंट में होते हैं। अब तूने क्या किया, कोई भी एक चार्ज रोड को इसके पास लेके आएगा, मान लो प्लस को लिया है और प्लस ले आएगा तो ये क्या करेगा, माइनस को इधर अट्रैक्ट कर लेगा और प्लस को क्या करेगा, दूर भगाएगा। बोले सर राइट है, ये तेरी कहानी है। तो क्या सही बोला है, when a charge body is brought near to the uncharged conducting body, equal and opposite charge is induced nearly surface of the conducting body. Equal and opposite charge, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। बोलो ठीक है नहीं है, बोलो ठीक है नहीं है, बोलो ठीक है, जल्दी बताओ। सेकंड बोल रहा है कि net electric flux field inside the conductor is zero. अब इसने कंडक्टर की बात की है और कंडक्टर के केस में क्या होता है, बिल्कुल करेक्ट है, इनसाइड the कितना हो जाएगा जीरो, क्योंकि हमारा कांस्टेंट रहेगा, बिल्कुल करेक्ट है। और अगर ये कांस्टेंट है, नेट की बात कर रहा है तो सर हमारी बॉडी की बात कर रहा है, देखो इसके साथ इसका कोई कनेक्शन नहीं है तो इसका भी क्या हो जाएगा, B, B is the right answer. और नेक्स्ट कौन सा बोल रहा है, नेक्स्ट कौन सा बोल रहा है सर, इसका क्या बोला है तुमने, इसका क्या होगा बेटा, इसका बी होगा, इसका भी बी होगा, बी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इस पे आओ, अब इसको पढ़ो फटाफट से, जल्दी बताओ, पढ़ के बताओ, कैपेसिटर से रिलेटेड है, कैपेसिटर कौन से का लास्ट का असर्शन है, हाँ भाई बी होगा, ठीक है। अरे जोश कैसा है जल्दी बताओ एक बार, how is the जोश, जोश कैसा है भाई जल्दी बताओ, जोश कैसा है। देखो तुम्हारे लिए मैं बिल्कुल असर्शन रीजन को बहुत डीपली एक्सप्लेन कर रहा हूं, डीपली एक्सप्लेन कर रहा हूं सारी चीजों को। बेटा चार्ज बॉडी चाहे आपका कुछ भी हो सकता है, कुछ भी, कुछ भी हो सकता है। जल्दी से जल्दी बताओ क्या है, जल्दी बताओ क्या आंसर है पहले का, पहले का आंसर क्या होगा, पहले का आंसर क्या होगा, देखो क्या दे रखा है, पढ़ो, बोला है, देखो क्या है, if the distance between the plates of a capacitor is halved, आपने क्या किया, डिस्टेंस को हाफ कर दिया है। कैपेसिटर क्या होता है, बोला sir epsilon naught A by D, ठीक है। आपने क्या किया है बेटा, कैपेसिटर के डिस्टेंस को हाफ कर दिया, यानी कि डी डैश कितना हो गया है, अब हो गया डी बाई टू, ठीक है। And dielectric constant is three times, dielectric constant मतलब इस के को हमने क्या कर दिया, थ्री टाइम्स, तो के कितना ले लिया है, थ्री टाइम्स ले लिया है, ठीक है। Then the capacity becomes six times, तो देखो क्या हो जाएगा, बोला sir C dash is equal to हो जाएगा three epsilon naught A by D by two, तो ये टू ऊपर जाएगा। बोला सर यह हो जाएगा six epsilon naught A by D. बोला करेक्ट है गुरुदेव, ये तो बिल्कुल करेक्ट कह रहा है, यानी कि एकदम राइट है, एकदम राइट है ये तो। अब बोल रहा है कि sir capacity of capacitor does not depend upon the nature of the material. क्या नेचर पे डिपेंड नहीं करती? बेटा सर करती है ना भाई, नेचर पे तो करती है, बिल्कुल करती है नेचर पे। तो ये क्या है हमारा फॉल्स। अगर ये फॉल्स है तो कौन सा स्टेटमेंट आएगा कि रीजन जो हमारा फॉल्स है और असर्शन हमारा क्या करेक्ट है, तो option number C is the right answer. C इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है, सी हमारा हो जाएगा। जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, नेक्स्ट बताइए कि sir two concentric charge shells are given, the potential difference between the shells depend on the charge of inner shell. Okay, potential due to the charge of the outer shell remain same at every point inside the sphere. जल्दी बताओ क्या होगा, जल्दी बताओ फटाफट से, जल्दी बताओ, जल्दी से आंसर दे दो, क्या होगा, क्या होगा। बोला सर इसकी अगर मैं बात करूं तो दोनों सही है, हमारा ये भी करेक्ट है और ये भी करेक्ट है और बिल्कुल करेक्ट है, ये इसके एक्सप्लेनेशन दे ही रहा है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ए, ए आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट आ रहा है कि electric field inside a conductor is zero, बिल्कुल करेक्ट है, ये एकदम राइट है, इनसाइड द कंडक्टर जीरो होता है, and the potential at all the point inside a conductor is same, same, बहुत बढ़िया, पोटेंशियल बिल्कुल सही है। बोला सर देखो, अब देखो इसने क्या किया है, इसने यहां पे एक्सप्लेन कर दिया, पोटेंशियल की बात कर दी है। अब तुझे पता होना चाहिए sir E is equal to क्या होता है, minus dV by D R होता है, और जब तेरा वी कांस्टेंट होता है, वी अगर तेरा कांस्टेंट होता है ना बेटा, तो ई कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। और वी क्या होता है, बोला सर सरफेस और अंदर, सरफेस और अंदर इनर दोनों साइड क्या होता है, सेम रहता है, सेम रहता है। तो सर बिल्कुल करेक्ट है बात, ये बिल्कुल करेक्ट बात है, तो ये आर भी करेक्ट है, ये भी, मतलब ये दोनों राइट है। अगर दोनों राइट है तो इसकी एक्सप्लेनेशन बिल्कुल सही सही दे रहा है, तो इसका भी क्या हो जाएगा ए, इसका क्या हो जाएगा ए, इसका क्या हो जाएगा ए हो जाएगा। बोलो ठीक है नहीं है, जल्दी से बताओ, बोलो ठीक है नहीं है, जल्दी बताओ यार फटाफट से बेटा। लगभग पंद्रह बीस मिनट और चलेगी क्लास, क्योंकि अभी क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस हैं। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। चलिए इसके अंदर बोला है कि work done in moving a charge between any two point in electric field is depend upon the path followed by the charge between these points. Path followed, work done path पे डिपेंड करता है यार, पाथ पे डिपेंड करता है कि वर्क डन, बताओ भाई बताओ, वर्क डन क्या पाथ पे डिपेंड करता है? वर्क डन पाथ पे डिपेंड करता है? जल्दी मुझे बताइए, क्या वर्क डन पाथ पे डिपेंड करता है? बता दो एक बार, क्या वर्क डन पाथ पे डिपेंड करता है? मैं पूछ रहा हूं, वर्क डन तुम्हारा पाथ पे डिपेंड करता है क्या? पर वर्क डन पाथ पे डिपेंड करता है?
Is independent of the path followed by the charge, बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि ये तो राइट है, ये तो राइट है। डी होगा नहीं भाई, नो डिपेंड नहीं करता, इंडिपेंडेंट लिखा है, मैं पूछ रहा हूं भाई तुमसे, ठीक है। अब बोला है electrostatic force is non conservative force, non conservative force. बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फोर्स होता है ना आपका, इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फोर्स होता है ना, ये कंजर्वेटिव फोर्स होता है, फोर्स। बताओ क्या आएगा? बहुत बढ़िया, सी, बहुत बढ़िया, यस यस यस, बहुत बढ़िया, सी ऑप्शन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्योंकि सर ये हमारा कंजर्वेटिव होगा ना कि नॉन कंजर्वेटिव, तो सी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट सवाल, ये बताओ, बोला गया है कि Faraday's law are the consequence of the conservation of energy. क्या फैराडे के नियम जो हैं वो एनर्जी की बात करते हैं? बोलो, क्या एनर्जी की बात करते हैं? बोलो बोलो, जल्दी बता दो, बताओ फैराडेज लॉ की बात की गई है। स्पीड तेज, चलो मैं थोड़ा थोड़ा जल्दी जल्दी बता देता हूं तुम्हारे लिए, फटाफट स्पीड अप करके जल्दी बताइए। ओके ठीक है, चलिए ठीक है। यहां देखो, बोला सर देखो Faraday's law are the consequence of the energy of, बोला सर एनर्जी की बात करते हैं तो लेंज का हमारा आता है यार, फैराडे का आता है। बोला सर देख लेते हैं, in purely resistor AC circuit the current lag, resistive circuit, resistive circuit की बात है, बोला the current lag behind the voltage. बोला सर ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल गलत है, क्यों? क्योंकि हमारा फेज डिफरेंस कितना होता है, जीरो होता है, क्योंकि वोल्टेज और करंट दोनों हमारे होते हैं ना, वो सेम फेज के अंदर होते हैं। बोला सर स्टेटमेंट रीजन इसका क्या है, बिल्कुल रॉन्ग है, और रॉन्ग है रीजन, तो सर ये दोनों तो आ, नहीं हो सकते, ये खत्म हो गए, या तो मेरा सी होगा या डी होगा, या सी होगा या डी होगा। अब पहला है assertion, Faraday's law are the consequence of the conservation of energy, क्या ये है? जल्दी बताइए, बोलो जल्दी, बोलो बोलो। अरे यार तुम फालतू में टेंशन ना लो, ऐसे ही आएंगे भाई, ऐसे ही आएंगे। बताओ क्या होगा? बोला सर बिल्कुल करेक्ट है, बोला सर बिल्कुल करेक्ट है, कंजर्वेशन ये तो राइट है, और अगर ये राइट है तो राइट और रॉन्ग में कौन सा होगा? बोला सर सी ऑप्शन है। देखो यार खुद सोचो भाई, आप लोग लेंज लॉ लगाते हो और लेंज लॉ बेसिकली किस पे होता है, थोड़ा सोचना, मैं आपसे पूछना चाहूंगा। बोला सर देखो ये क्या होता है, बोला sir E is equal to minus d phi B by D T होता है। बोला राइट है। ये माइनस जो लगता है अकॉर्डिंग टू किसके लगता है, लेंज लॉ के। और जब लेंज लॉ के लगता है तो लेंज लॉ किस पे बेस्ड है, बोला सर कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे बेस्ड है, तो इजीली हम लोग कहेंगे कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। आगे बोल रहा है only a change in the magnetic flux through a coil maintain a current in the coil if the current is continue. बताओ क्या होगा। और बोला है the presence of the large magnetic flux through a coil contain maintain a current in the coil if the current is continue. Presence of the large magnetic flux through a coil. यार लार्ज मैग्नेटिक फ्लक्स होगा तो ईएमएफ ज्यादा होगा, ईएमएफ ज्यादा होगा तो करंट ज्यादा होगा। तो ये करंट कंटिन्यूस क्या होता है, मेंटेन रखने के लिए थोड़ी होता है ना यार, तुम मेंटेन थोड़ी कर सकते हो ना इसको, मेंटेन नहीं कर सकते हो, क्योंकि मेंटेन का मतलब क्या होता है, कांस्टेंट। मेंटेन का मतलब पता है क्या होता है, कांस्टेंट। जल्दी बताइए, मेंटेन का मतलब क्या होता है, कांस्टेंट। तो कांस्टेंट तो यहां पे नहीं हो सकता, कांस्टेंट तो नहीं हो सकता। बोलो सर कांस्टेंट तो नहीं हो सकता, यानी कि रीजन हमारा गलत है। और रीजन जब गलत आता है तो सर या तो हमारा सी या डी दोनों ऑप्शन खत्म। और ऊपर वाला क्या बोला गया, असर्शन क्या है, देखो रीजन असर्शन क्या बोला, only a charge in the magnetic flux through a coil maintain a current in the coil if the current, बिल्कुल करेक्ट है। इसने बोला through the coil, through the coil बोला है, through the coil maintain in current, बिल्कुल बिल्कुल। प्रेजेंस ऑफ लार्ज करंट नहीं है, इसने यहां पे कोई स्पेसिफाई नहीं किया, इसने मैग्नेटिक फ्लक्स की बात की है, बिल्कुल करेक्ट है, ये राइट है। और ये रॉन्ग है तो कौन सा ऑप्शन है, सी ऑप्शन। चल नेक्स्ट पे आजा। बोला गया कि inductor coils are made up of copper, बिल्कुल करेक्ट है, कॉपर से बनी हुई होती है, कॉपर से बनी हुई होती है, राइट है। Induced current is more in wire having less resistance, बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि सर देखो I is equal to inversely proportional किसके होता है, आर के। आर अगर कम होगा तो करंट ज्यादा होगा, बोला सर बिल्कुल करेक्ट है। तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है और दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है, क्योंकि कॉपर वायर के अंदर आप लोग इसको यूज कर रहे हो, बिल्कुल करेक्ट है। तो क्या स्टेटमेंट आ जाएगा, बोला सर दोनों के दोनों करेक्ट है, ये ऑप्शन बिल्कुल राइट है। ठीक है, जल्दी बताओ, बताओ बेटा समझ क्या नहीं आ रहा। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। यही तो असर्शन रीजन होते हैं बेटा, देखो पता ही है। अब इसको पढ़ना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्यों है, जल्दी बताओ बेटा। पंद्रह क्वेश्चंस और बचे हैं, छोटे छोटे हैं, पंद्रह क्वेश्चंस हैं। हाँ बेटा अपलोड करवा दूंगा सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूले की, टेंशन ना लो, करवा दूंगा अपलोड, ठीक है। जल्दी बताओ क्या आंसर आएगा। हाँ बेटा बिल्कुल जोश हाई होना चाहिए। क्या आंसर आ रहा है? बोला सर देखो electromagnetic waves do not require medium for their propagation. क्या ये बात सही है? क्या ये बात सही है? क्या उसको रिक्वायर मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती? बोला सर बिल्कुल करेक्ट है, यह स्टेटमेंट एकदम करेक्ट है सौ प्रतिशत। आगे बोला they can not travel in medium, they can not travel in medium, ऐसा थोड़ी है ना कि सर वो मीडियम में ट्रेवल नहीं कर सकती है, कर सकती है, गलत, यानी कि रीजन सही है, ये करेक्ट है, नहीं है तो क्या आएगा सी।
ठीक है, करेक्ट है, सी आएगा, सी। ओके, आगे बोला गया कि changing electric flux, changing electric field produce a magnetic field. बोलो ठीक है सर, हो सकता है, राइट है। और ये क्या है, changing magnetic field produce a electric field. सही बात है, गलत बात है? सही बात है, गलत बात है? बोलो सर जी सही बात है। बोलो सर सही बात है, दोनों करेक्ट है, दोनों करेक्ट है। लेकिन गुरुदेव यहां पे, यहां पे इन दोनों का कोई भी कनेक्शन नहीं है, क्योंकि यहां पे तुम बात कर रहे हो पहले electric field magnetic field produce करता है, फिर बोल रहे हो मैग्नेटिक फील्ड ये, तो इनका लिंकिंग नहीं बन रहा है, और लिंकिंग नहीं बन रहा है तो कौन सा ऑप्शन आता है, बी। आगे देखो, X-ray travel with the speed of light, X-ray travel, X-ray are the electromagnetic waves, rays. जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, बोलो जल्दी से आंसर दो और बताओ क्या होगा। बोलो सर एक्सरे ट्रेवल करती है with the speed of light, बिल्कुल करेक्ट है। फ्री स्पेस या वैक्यूम है तो three into ten power eight से करती है ट्रेवल, बिल्कुल करेक्ट है। और यहां पे बोला गया है X-ray are the electromagnetic rays, electromagnetic rays, electromagnetic rays होती है क्या? बोलो सर होती है, बिल्कुल करेक्ट है, ये भी राइट है। और अगर ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है तो बिल्कुल करेक्ट है सर, दोनों की दोनों क्या करेगी, तभी तो स्पीड ऑफ लाइट से जा रही है। तो असर्शन और रीजन क्या है, दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है, और जब दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं तो sir A is the right answer, A is the right answer. A होगा, ए, बी नहीं होगा, A, A is the right answer. बोलो ठीक है, क्लियर बात है नहीं है, जल्दी बताओ। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट सवाल है ये, बताओ, बोला गया है a photon has no rest mass, photon के पास कोई भी रेस्ट मास नहीं होता है, yet it carries definite momentum. Momentum को कैरी करता है क्या यार? लास्ट का असर्शन समझा दूं, ओके ठीक है बेटा समझा रहा हूं, एक मिनट रुक जाओ, लास्ट का असर्शन समझा देता हूं, ओके रुक जाओ बेटा, एक मिनट मुझे दे दो, जल्दी बताओ, लास्ट का असर्शन समझा दो, प्लीज शेयर दिस। यस बेटा बिल्कुल करेक्ट है, अभी डलवा दूंगा, ठीक है हिमांशु, अभी डलवा दूंगा मैं, अभी डलवा दूंगा, टीम से अभी डलवा दूंगा, जस्ट अभी डलवा दूंगा, समझा दो, ठीक है समझा दो। देखो क्या लिखा हुआ है, इसने बोला है लास्ट वाले का देखो, इसने बोला है एक्सरे पार्ट हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रे होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज होती है, बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का पार्ट होती है। क्या होती है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है उसका पार्ट होती है, तो बिल्कुल करेक्ट है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेज का होती है, बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड बोला है कि स्पीड ऑफ लाइट से चलती है, तो बिल्कुल चलती है, ten S two metre per second से चलती हैं, बोलो राइट है गुरुदेव, बिल्कुल करेक्ट है। तो दोनों स्टेटमेंट यार बिल्कुल है, क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है तो उसी तभी तो वो three into ten to power eight से चल रही है यार, दोनों कनेक्टेड हैं एक दूसरे से। जल्दी बताओ फटाफट से, जल्दी बताओ, बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से। डायइलेक्ट्रिक क्या होता है?
बेटा देखो डाइलेक्ट्रिक का मतलब होता है आप लोग जो एक्स्ट्रा चीज को इंक्लूड करते हो जिसकी वजह से क्या होता है आप लोगों का सी की वैल्यू इंक्रीज हो जाए, यानी कि कैपेसिटेंस की वैल्यू इंक्रीज हो जाए। अगर तेरा कैपेसिटेंस इंक्रीज होता है तो देखो क्यू बराबर क्या होता है सीवी, और इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है ई बराबर क्या होता है वी बाई आर, ठीक है, ई बराबर क्या हो जाएगा वी बाई आर. या इलेक्ट्रिक फील्ड को तेरे को लेना है तो चार्ज के रिस्पेक्ट में ले ले, बोलो sir F is equal to क्या होता है क्यू ई होता है, ठीक है, ई इज इक्वल टू क्या होता है एफ अपॉन में क्यू, तो क्यू क्या है इलेक्ट्रिक फील्ड के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, इलेक्ट्रिक फील्ड के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो देखो यहां से अगर सी बढ़ेगा तो चार्ज बढ़ेगा, चार्ज बढ़ेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा डिक्रीज हो जाएगा। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है डिक्रीज, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाता है डिक्रीज आपका हो जाता है, ठीक है मेरे भाई। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट ये बता दो फटाफट से यार, जल्दी जल्दी आंसर दे दो यार, जल्दी बताओ ये क्या है, एक बस ये दो तीन चीजें हैं, जल्दी बता दो, मैक्सिमम दस सवाल हैं, जल्दी कर लेते हैं फटाफट अगले पांच सात मिनट में, जल्दी बताओ बेटा। इसके बाद में जो क्लास है उसका लिंक है ऑलरेडी आपको गिवन है, ऊपर जाइए, टीम ने कमेंट पिन कर दिया है क्लास का, तो आप लोग जाके उसको पिन कर लिया है, जाके देख लीजिए, ठीक है, डोंट वरी, ठीक है बेटा, जाके देख लीजिए, टीम ने कमेंट पिन कर दिया है, ठीक है। जल्दी से आंसर दे दो, क्या आंसर है? पहले पहली बुक का नहीं है सर, अगर ऐसे घुमा कर <laughs> सर ऐसे घुमा के क्वेश्चन आएंगे तो धुआं धुआं हो जाएगा। चलो एक चीज बताओ सर, एक्सरे क्यों सबसे ज्यादा? बेटा एक्सरे सबसे ज्यादा नहीं होती है, एक्सरे सबसे ज्यादा नहीं होती, कौन कह रहा है सबसे ज्यादा होती है? हाँ भाई कौन कह रहा है सबसे ज्यादा होती है? हाँ भाई कौन कह रहा है सबसे ज्यादा होती है? जल्दी बताओ क्या आंसर है, इसका आंसर दे दो जल्दी से। क्या रेस्ट मास होता है क्या इनके पास? क्या रेस्ट मास होता है क्या इनके पास? देखो सुनो, आप लोगों ने पढ़ा था जब फोटॉन्स के बारे में बोला गया तो सर इनके पास रेस्ट मास तो होता नहीं है, बिल्कुल है, there is no rest mass, बिल्कुल करेक्ट है। और yet it carries defined momentum, बिल्कुल करेक्ट है, करेक्ट है तो ये एकदम राइट है। आगे बोला है momentum of the photon is due to its energy and hence its equivalent mass, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है, दोनों की बात बिल्कुल करेक्ट कर रहा है, दोनों बात कनेक्ट कर रहा है तो एक दूसरे से कनेक्टेड है, और कनेक्टेड है तो क्या आ जाएगा, ए राइट आंसर है। देखिए आगे बोला गया कि mass of the moving photon varies inversely as the wavelength. Mass of the photon, mass vary करता है क्योंकि एनर्जी के रिस्पेक्ट में, ठीक है। और बोला है energy of the particle is equal to mass into speed of the speed. क्या ये सही है? क्या सही है? क्या सही है? बोलो क्या सही है? इसका बताओ क्या होगा? What is TE? TE कहां लिखा है भाई? Energy is equal to mass into speed, speed का स्क्वायर होगा, ठीक है।
जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, बताओ फटाफट फटाफट। ओके चलो हिंदी में बता देता हूं, जल्दी बताओ। ओके चलो हिंदी में बता देते हैं, सुन लो। आप लोगों को बोला गया है कि mass of moving photon varies inversely as the wavelength. Mass, और तुम्हें इससे पहले पता है कि मास किससे कनेक्टेड है, एनर्जी से, एनर्जी से कनेक्टेड है। और अगर एनर्जी से कनेक्टेड है तो एनर्जी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है लैम्डा के। अगर तू लैम्डा के इनवर्सली है तो बिल्कुल करेक्ट है सर, ये अगर लैम्डा बढ़ेगा तो एनर्जी डिक्रीज करेगी, तो ये दोनों तो क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। और आगे बोला गया है कि energy of the particle mass into speed. तो बेटा इसके अंदर क्या दे रखा है, देखो थोड़ा सा गड़बड़ है, वो ये है कि यहाँ पे स्क्वायर होना चाहिए, तो ये पूरा का पूरा जो सवाल है इसके अंदर इनकम्प्लीट है। ये सवाल क्या है, इनकम्प्लीट है। ये क्या है, इनकम्प्लीट। अगर ये स्क्वायर होगा तो इसके अंदर ए हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। अगर ये सही होता तो इसका क्या बन जाता, ए। लेकिन क्या है बेटा, इसके अंदर ये सी स्क्वायर नहीं है तो इसको हटा दो, इस सवाल को हटा दो, क्योंकि ये स्टेट कंप्लीट है, इनकम्प्लीट है, इनकम्प्लीट, ठीक है, इनकम्प्लीट। आगे बोला है in photo electric emission the velocity of electrons ejected from near the surface is larger than the coming from the interior of the matter. क्या ऐसा हो सकता है कि जितनी स्पीड उसकी आई है उससे ज्यादा हो? ऐसा थोड़ी हो सकता है यार, ऐसा कभी हो सकता है कि मुझे एक चीज बताओ, क्या ऐसा हो सकता है क्या? देखो क्या बोला है, the velocity of ejected electron will be zero. है वेलोसिटी जीरो कैसे हो सकती है भाई? क्या वेलोसिटी जीरो हो सकती है इलेक्ट्रॉन की? बेटा ऑल डेरिवेशन सेशन शाम को है, ऑल डेरिवेशन सेशन शाम को है, ठीक है, जल्दी मुझे बताइए, बोलो। देखो क्या हो रहा है, the velocity of ejected electrons will be zero. ये क्या है, जीरो है। ऐसा नहीं हो सकता भाई, जीरो हमेशा थोड़ी हो सकती है यार, गलत है ये तो, गलत है तो ये दोनों तो खत्म। या हमेशा जीरो थोड़ी होगी सर, कभी ना कभी तो कुछ ना कुछ तो एनर्जी होगी ना उनके पास, क्या हमेशा जीरो होगी? नहीं हो सकती। बताओ, बोलो सर हमेशा जीरो नहीं हो सकती। सेकंड चीज, अब या तो स्टेटमेंट या हमारा असर्शन रीजन सही है, in electron emission the velocity of electron ejected from the near the surface is larger than the coming from the interior of the matter. बिल्कुल करेक्ट है कि बोला सर जब वो अंदर से बाहर आता है, अंदर से बाहर आता है, अंदर से बाहर आता है इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन अंदर से बाहर आता है बेटा, यहां से बाहर आएगा और यहां से निकलेगा, तो यहां से आने के कंपैरिजन में, यहां से आने के कंपैरिजन में यहां वाली स्पीड है वो ज्यादा होगी, वो तो ज्यादा होगी ना यार, तो बिल्कुल करेक्ट है, ये तो राइट है, राइट है एकदम, और राइट है ये रॉन्ग है तो कौन सा है, सी ऑप्शन है, यानी कि sir C is the right answer.
C is the right answer. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सी बिल्कुल करेक्ट है। What is the rest mass, यानी कि रुका हुआ मास, अगर फोटोन रुका हुआ है तो क्या उसका मास होगा? बेटा इसका नेग्लिजिबल मास होता है, रेस्ट मास कितना होता है? नेग्लिजिबल होता है, ठीक है, क्योंकि जब ये मूवमेंट करता रहता है तो इसके पास एनर्जी होती है, एनर्जी होती है। बेटा डिलीटेड टॉपिक से नहीं आएँगे, टेंशन ना लो। चलो ये बता दो फटाफट, ये तो कैपेसिटेंस पे बेस्ड है, अभी अभी कर लिया है हम लोगों ने, कैपेसिटर पे बेस्ड कर लिए हैं सवाल बहुत सारे। चलिए ठीक है, इतना ही रख लेते हैं, ठीक है, ओके ओके ठीक है बेटा, नेक्स्ट मैं ध्यान रखूँगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में बता दूँगा, ठीक है, don't worry don't worry don't worry. जल्दी से मुझे बताओ, ये वाले करके बताओ फटाफट से, कैपेसिटर से बेस्ड है, मैंने कैपेसिटर अभी इतना अच्छा पढ़ा के आया हूं, जल्दी बताओ क्या होगा, कैपेसिटर इतना अच्छे से पढ़ा के आया हूं, जल्दी बता दो, बता दो फटाफट से, बोलो कैपेसिटर अच्छे से पढ़ा के आया हूं। सर न्यूमेरिकल कब कराएँ? अरे बेटा न्यूमेरिकल होंगे, अब कल से सारी चीजें स्टार्ट हो जाएँगी, न्यूमेरिकल भी होंगे, नॉर्मल भी होंगे, सब तरीके के होंगे, डोंट वरी, ठीक है। कल से, कल चार और पांच को अब मैं धुआँ धुआँ करने वाला हूँ आप लोगों के सबसे इंपॉर्टेंट, क्योंकि अब आप लोगों की सारी चीजें खत्म हो चुकी हैं ऑलमोस्ट। बताओ क्या होगा इसका, पहले का, पहले का बोला गया, देखो क्या बोला गया, the capacitance of parallel plate increase with the increase in the distance. वाह वाह, कैपेसिटेंस इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस के, अगर इसको इंक्रीज कर दोगे तो ये डिक्रीज होता है, ये कभी नहीं होगा, ये रॉन्ग है, ये क्या है, रॉन्ग है, डब्ल्यू आ गया रॉन्ग। अगर ये रॉन्ग है तो भाई एक चीज मुझे बताओ, ये देखो तीन ऑप्शन में करेक्ट होता है, यहाँ पे रॉन्ग है तो खत्म है, डी ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा है the capacitor of parallel plate increase when dielectric constants of medium between the plates. Dielectric medium को इंट्रोड्यूस कर देते हो तो ऑब्वियसली बात है राइट है, ठीक है। और capacitor of parallel plate, capacitor is directly proportional to the dielectric constant of the medium between the plates, बिल्कुल करेक्ट है, ये भी राइट है। बोलो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ना, के की कितनी वैल्यू आएगी उस चीज पे डायरेक्टली डिपेंडेड है, और ऑब्वियसली बात है ये दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड तो है ही है, तो क्या आ जाएगा, ए हो गया। नेक्स्ट देखो, the capacitor of a conductor does not depend on the charge given to it. क्या ऐसा होता है कि कैपेसिटर कैपेसिटेंस पे डिपेंड नहीं करता? बोला सर देखो क्या होता है, Q बराबर होता है CV और C is equal to क्या हो जाता है, Q by V। भाई चार्ज पे तो डिपेंड करता है ना यार, कांस्टेंट थोड़ी है तेरा चार्ज, कांस्टेंट थोड़ी है तेरा चार्ज, तो चार्ज कांस्टेंट है या नहीं है? देखो क्या है, द कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस की बात है ना, तो C is equal to क्या होता है, epsilon naught A by D, और A by D की बात करोगे इस वाले फॉर्मूले में, तो इस वाले फॉर्मूले में तो हमारा Q आ ही नहीं रहा, तो इसका मतलब Q का कोई रोल ही नहीं है, तो इंडिपेंडेंट है, बिल्कुल करेक्ट है।
बिल्कुल करेक्ट है, इंडिपेंडेंट है, बिल्कुल करेक्ट है। आगे बोला गया है कि the capacitance of a conductor depend on the geometrical और size of the conductor. Size पे तो डिपेंड करता है ना कैपेसिटेंस। देखो ये रहा, क्यों करता है, देखो सर सी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ए के, एरिया पे तो डिपेंड कर ही रहा है, और एरिया पे डिपेंड कर रहा है तो सर ये भी राइट है और ये दोनों राइट है। तो देखिए कैपेसिटेंस की बात करी है, चार्ज और कंडक्टर के रिस्पेक्ट में जा रहा है, तो दोनों सही है। बोलो ठीक है नहीं है, बोलो दोनों सही है या नहीं है, बोलो सर दोनों सही है, और दोनों सही है तो इसका ऑप्शन क्या आ जाएगा, ए। नेक्स्ट बोलते हैं, नेक्स्ट क्या बोल रहा है देखो, when a charge capacitor is filled completely with a metallic slab its capacitance is increase by a large amount. ऐसा कभी हो सकता है क्या भाई, कंप्लीटली फिल कर दो तो लार्ज अमाउंट में बढ़ जाएगा या नहीं होगा बताओ, लार्ज अमाउंट में बढ़ जाएगा क्या, कंप्लीटली उसको फिल कर दोगे तो, कंप्लीटली फिल कर दोगे तो टी बराबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। देखो फॉर्मूला क्या कहता है, देखो एक बार देख लेते हैं। बोलो सर देखो हमारा क्या होता है, कैपेसिटेंस होता है epsilon naught A T minus T one minus one upon K. बोला सर राइट है। अब मुझे एक चीज बताओ, बोले सर डी में से कुछ कम हो रहा है, डी में से कुछ कम हो रहा है, अगर डी में से कुछ कम हो रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ सर, इसका मतलब है कि हमारा जो कैपेसिटेंस है, देखो क्या बोल रहा है कि when a electric capacitor is, अगर इसके अंदर ऐसा है स्लैब को आपने डाल दिया तो थिकनेस और इसकी डी हो जाएगी, तो क्या हो जाएगा, बोलो सर ये आ जाएगा C is equal to K epsilon naught A by D. बिल्कुल करेक्ट है गुरुदेव, बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि यहां पे तो थोड़ा होता कम, यहां तो पूरा एक साथ बढ़ जाएगा। बिल्कुल करेक्ट है, राइट है स्टेटमेंट, राइट है स्टेटमेंट। बेटा मैं अभी अपलोड करा दूंगा, ठीक है, मैं अभी अपलोड करा दूंगा, मैं टीम से कह दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। और the electric constant of the metal is infinite, metal के केस में तो इनफाइनाइट होता ही है, बिल्कुल करेक्ट है, दोनों करेक्ट है, दोनों करेक्ट है तो ए ऑप्शन, दोनों करेक्ट है तो ए ऑप्शन। चलिए आगे बोला है कि the surface of a conductor is always an equipotential surface, ठीक है, और एक conductor contains free electron which can move freely to equalize the potential, बिल्कुल करेक्ट है, दोनों सही है स्टेटमेंट, तो ये भी क्या है हमारा राइट है, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा ए, इसका भी आंसर क्या हो जाएगा ए, तो दोनों का क्या हो गया है ए आंसर हो गया है। तो इस तरीके से तुम लोगों ने सारे सवालों को कर लिया है, इस तरीके से सारे सवालों को कर लिया है, तो इनको देख लीजिएगा, इसी टाइप के सवाल आते हैं तुम्हारे एग्जाम के अंदर मेरे भाई, एग्जाम के अंदर इसी टाइप के सवाल आते हैं, तो कर लीजिएगा, कॉपी के अंदर इनको लिख लो, समझ लो, क्योंकि इससे अलग तुम्हारा कुछ नहीं आएगा, ठीक है, डोंट वरी, ठीक है मेरे भाई। I hope कि आप लोगों को मजा आ गया होगा। सो मेरे भाई thank you मेरे साथ जुड़ने के लिए, ठीक है। यार गलत करवा रहे हैं, क्यू बराबर सीवी होता है। अरे मेरे भाई, अरे मेरे भाई सुन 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 सुन, इधर आ, इधर देख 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 भाई, तेरे से बात किसके रिस्पेक्ट में कर रहा है सुन ले भाई। Q बराबर सीवी होता है, तूने मान लिया, लेकिन तेरे को पता है ना C बराबर क्या होता है। तो अगर कैपेसिटेंस की बात कर रहा है, यहां पे किसकी बात, ये कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर है, Q बराबर सीवी कैपेसिटर की बात करता है, ये कैपेसिटर है ना कि कैपेसिटेंस, ये कैपेसिटर है। और तेरा बात किसकी कर रहा है, तू पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की बात कर रहा है, और पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में तेरा फॉर्मूला कौन सा लगता है, ये वाला फॉर्मूला लगता है, तुझे अगर पता हो तो। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में ये वाला फॉर्मूला लगता है, ये वाला C is equal to epsilon naught A by D, अगर तुझे पता हो तो। जल्द समझ में आया भाई? तो इसलिए अधूरा ज्ञान हानिकारक होता है, बिना बात जाने, बिना कॉन्सेप्ट समझे हमें बिना फालतू का नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। ओके मेरे भाई, फोर्थ का भी होगा। फोर्थ कौन सा है, one two three four. Four क्या कह रहा है बेटा, दोनों कनेक्टेड ही तो है यार, ये दोनों देखो डाइलेक्ट्रिक स्लैब से कनेक्टेड ही तो है, डाइलेक्ट्रिक स्लैब से। जल्दी बताओ, ठीक है। अधूरा ज्ञान बेटा, अगर इनको कर जाओगे ना तो तुम्हारे बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, ठीक है। जल्दी से, ठीक है, जोश एकदम हाई होना चाहिए। और तुम्हारा कमेंट सेक्शन के अंदर लिंक भी दे दिया गया है, जाइए और उसको जाके कर लीजिए, क्योंकि दो बजे मैं उसी पे मिलने वाला हूं आप लोगों को। अब दो बजे मिलने वाला हूं। देखो ये रहा, तुम्हारी क्लास चल रही है, ठीक है, तुम्हारी क्लास चल रही है, उसी के अंदर तुम्हें यहाँ पे लिंक प्रोवाइड कर दिया गया है। देखो ये रहा, ये जो लिंक है इसको जाके क्या कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, यहीं पे जाके तुम्हारी नेक्स्ट क्लास होने वाली है। अरे यार आजा भाई, ये रहा देखो लिंक आ गया नेक्स्ट क्लास का, इस पे जाइए क्लिक कर लीजिए, क्योंकि नेक्स्ट क्लास का आपका देखो ये रहा, यहाँ पे नेक्स्ट क्लास मेरी मिलेगी, ये रहा। यहाँ पे आप लोगों को मैं वेरी शॉर्ट और लॉन्ग जो आंसर है उनको मैं कराने वाला हूं धमाकेदार तरीके से, ठीक है। Sir area is equal to sigma Q होता है तो कैपेसिटेंस डिपेंड करता है बेटा, एरिया इज इक्वल टू तो वो तो डिपेंड करता ही है ना, एरिया पे तो डिपेंड करता ही है, वो तो करता ही है एरिया पे, ठीक है। ओके भाई, so thank you so much and bye bye to all मेरे भाई, ठीक है। ओके मेरे भाई, यस यस यस, तो जल्दी से आ जाइएगा, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में दो बजे इसी जोश इसी उत्साह के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, और कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइएगा जिससे क्या हो, और अगर देखो तुम लोग थोड़ा सा अगर कर पाओ तो टाइम स्टैम्प भी डाल दीजिएगा, पता लग जाए जिससे थोड़ा सा, ठीक है। सो थैंक यू मेरे भाई। लास्ट वाला बता दें, लास्ट वाला क्या है भाई, लास्ट वाला भी बता देता हूं क्या है लास्ट वाला। लास्ट वाला क्या है, अरे लास्ट वाले में बोला गया है तेरे पास इक्विपोटेंशियल सरफेस की बात की गई है। The surface of a conductor is always an equipotential surface. यार एक कंडक्टर होता है, उसके चारों तरफ की सरफेस जो होती है वो क्या होती है, इक्विपोटेंशियल सरफेस ही तो होती है ना भाई, चारों तरफ पोटेंशियल सेम रहता है उसके ऊपर, ठीक है, ठीक है मेरे भाई। और दूसरा बोल रहा है कि इलेक्ट्रॉन्स तो मूव, भाई देखो इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं, इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, इधर उधर मूवमेंट करते रहते हैं, ठीक है। क्लियर हुआ सभी को? हाँ अभी भिजवा रहा हूं, अरे जस्ट दो मिनट रुक जाओ, अभी भिजवा दूंगा मैं, अभी कह रहा हूं, ठीक है।
ठीक है बेटा, so thank you so much मेरे साथ जुड़ने के लिए। जाइए सेशन को जाके अभी जाके रिमाइंडर सेट कर लीजिए, जिससे फिर हम लोग दो बजे मिलते हैं, ठीक है बेटा। So thank you and bye bye to all मेरे साथ जुड़ने के लिए इस प्लेटफॉर्म यानी कि सीयूटी प्लेटफॉर्म पे मैं गजेंद्र शर्मा तहे दिल से आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं। Thank you and bye bye to all. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you and bye bye to all. Yes बेटा।